Hello students, good evening to all of you. आप सभी का the and civil junctions पर मैं आमिर सिद्दीकी हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। कैसे हैं दोस्त आप लोग? उम्मीद करता हूं कि अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की पढ़ाई लिखाई का कार्य बेहतर तरीके से चल रहा होगा। किसी तरीके की समस्या का सामना नहीं करना पड़ रहा होगा। आप सभी लोगों का रिवीजन का कार्य भी बेहतर तरीके से चल रहा होगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, कल हम लोग एनवीएस के पेपर फर्स्ट का डिस्कशन किए थे और उम्मीद करते हैं कि पेपर फर्स्ट के डिस्कशन से आपको थोड़ा सा आइडिया अपने प्रिपरेशन में जरूर से लगा होगा, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं पेपर वन वैल्यू रखता है लेकिन इतना नहीं रखता जितना पेपर टू वैल्यू रखता है। और मुझे आपसे ये कॉन्फिडेंस दिख रहा है कि आप सभी लोग आने वाले एग्जामिनेशन जो कि एनवीएस का होगा, उसमें जो पेपर फर्स्ट होगा, उस पेपर फर्स्ट के रीजनिंग सेक्शन को आप सभी लोग काफी अच्छा करेंगे और आप सभी लोग किसी ना किसी बुक से आईसीटी बोले तो कंप्यूटर वाला टॉपिक जरूर पढ़ लीजिएगा, आसानी से वहां से हैंडल हो जाएगा। और जब आप आईसीटी के टॉपिक को कवर कर लेंगे, उम्मीद करते हैं कि 10 क्वेश्चन में से अगर आपने 6 क्वेश्चन कर दिया तो आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहेगा। इंग्लिश और हिंदी बहुत पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्वालिफाइंग में चलेगा, आप बेहतरीन तरीके से इसे क्वालिफाई कर जाएंगे। बायोलॉजी के सेक्शन में जितने प्रश्न, लगभग 9000 प्रश्नों को हमने आप तक पहुंचा दिया है और आपसे उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग बेहतर तरीके से उसे रिवाइज जरूर कर लिए होंगे, क्योंकि हमने एक दिन सरप्राइज टेस्ट आपका लिया था और आप सभी लोगों के स्कोर्स बहुत अच्छे थे। और दोस्तों, मान के चलिए कि आपने एक सरप्राइज टेस्ट दे दिया था, एक सरप्राइज टेस्ट के लिए आप 2 दिन का समय खुद निकाल लें और अपने आप से एक बार सभी क्वेश्चन को देख लें। पीडीएफ आपके पास अवेलेबल है, आप सारे क्वेश्चन को एनालाइज कर लें और उम्मीद करता हूं कि बायोलॉजी के सेक्शन में आप एनवीएस के एग्जामिनेशन में वो करेंगे जो आपने सोचा भी नहीं होगा। आपको टेस्ट सीरीज जैसी फीलिंग आएगी वहां एग्जामिनेशन में बैठ करके। आपने जो पिछले एक साल से लगातार मेहनत की है, उस मेहनत का अंजाम आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलेगा। और आपने जो पिन पॉइंट सीजन 2 की क्लास की है, उस सीजन 2 की क्लास के क्वेश्चंस, उनका एक्सप्लेनेशन आपको एग्जामिनेशन हॉल में याद आएगा। इसलिए आप सभी कंपटीटर से मैं कहता रहता हूं कि बायोलॉजी सेक्शन के जितने भी स्टूडेंट हैं, चाहे वो TGT का एग्जाम देते हैं, चाहे PGT का एग्जाम देना है, चाहे एलटी का देने का सोच रहे हैं, चाहे आने वाले जीआईसी का सोच रहे हैं, चाहे केवीएस का, एनवीएस का, राजस्थान का, झारखंड का, बिहार का, उत्तराखंड का, जहां का भी एग्जाम देना चाह रहे हैं, आप बायोलॉजी के सेक्शन को स्ट्रांग बनाते जाएं और धीरे-धीरे अपने अदर सेक्शन, अगर आप क्रिटिकल एमएससी स्टूडेंट में आते हैं तो आप दूसरे सेक्शन को थोड़ा-थोड़ा तवज्जो दें और आपकी चीजें काफी बेहतर हो जाएंगी। एग्जामिनेशन में आपको अलग कुछ करना है, इस बार का एग्जाम ऐसा एग्जाम होना चाहिए कि आपको कहीं से कोई भी कमी नहीं छोड़ना है, बेहतरीन तरीके से रिवीजन का कार्य करते रहना है। और जिस तरीके से आप अपने रिवीजन के कार्य को बढ़ाते जाएंगे, चीजें आपकी उतनी आसान होती जाएंगी। और सबसे अच्छी बात यह है कि आज हम सभी लोग बात करेंगे खास करके बायोलॉजी के सेक्शन के, और बिल्कुल टिप टप टप टिप बात करेंगे और इस आधार पर हम सभी लोग अपने क्वेश्चंस के लेवल को चेक करेंगे कि आज आप क्वेश्चन का आंसर कर पा रहे हैं। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग होंगे। और पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, और उम्मीद करता हूं कि सभी लोग बेहतरीन आंसर करेंगे। जी, सभी लोगों को गुड इवनिंग। बताने की कोशिश करिएगा, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, every CO2 molecules entering the Calvin cycle needs, कोई भी सी, प्रत्येक CO2 molecules जो केल्विन साइकिल में इंटर करता है उसे आवश्यकता होती है 2 मॉलिक्यूल NADPH की और 3 मॉलिक्यूल्स ऑफ एटीपी की फॉर इट्स फिक्सेशन, या 2 मॉलिक्यूल NADPH की और 2 मॉलिक्यूल एटीपी की, या फिर वेरिएबल अमाउंट ऑफ एटीपी की, या ओनली NADPH की। किसकी आवश्यकता होती है? तो बच्चा बच्चा जानता है, आप सभी लोग जानते हैं कि इसका सही आंसर क्या है। दो मॉलिक्यूल एटीपी, दो मॉलिक्यूल NADPH की आवश्यकता होती है, जिससे हमें 6 एटीपी मिलते हैं, और दो मॉलिक्यूल, आप तीन मॉलिक्यूल आपकी आवश्यकता होती है एटीपी की। मतलब 2 मॉलिक्यूल इसके और 3 मॉलिक्यूल इसके आवश्यकता होती है जब ये केल्विन साइकिल में प्रवेश करता है। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का आंसर ए आ रहा होगा। जी जी बिल्कुल, उम्मीद करते हैं सभी लोगों का आंसर ए आ रहा होगा और इस आंसर के आधार पर आप सभी लोग वन बाई वन चलना शुरू कर दिए होंगे। देखते हैं आज आपका स्कोरिंग कहां तक पहुंचता है। Next question, if the light becomes unavailable during photosynthesis, अगर कह रहे हैं कि फोटोसिंथेसिस के समय लाइफ, लाइट जो है अनअवेलेबल हो जाए, अगर फोटोसिंथेसिस के समय लाइट अनअवेलेबल हो जाए, लाइट ना रहे फोटोसिंथेसिस के समय, तो क्या होगा? Immediately biosynthetic process stop, biosynthetic phase does not stop, biosynthetic phase stops forever, biosynthetic phase continues for some time and then stops. उम्मीद करता हूं सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा कि अगर फोटोसिंथेसिस के समय लाइट जो है अनअवेलेबल हो जाएगी तो बायोसिंथेटिक प्रोसेस कुछ देर चलेगा, फिर स्टॉप हो जाएगा। लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा डी, मतलब आप सभी लोग टू बाई टू चल रहे हैं, मतलब आप सभी लोग टू बाई टू चल रहे हैं। डन जी, उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों को यहां तक की कोई दिक्कत नहीं, बस केवल फीलिंग में आ रहा होगा कि फोटोसिंथेसिस टॉपिक का क्वेश्चन है। बहुत अच्छा है। नेक्स्ट क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट, तीसरा क्वेश्चन, स्टेटमेंट दिया हुआ है और आपसे पूछ रहा है स्टेटमेंट 1 और स्टेटमेंट 2, आपसे पूछ रहा है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है।
करेक्ट स्टेटमेंट पूछ रहा है। स्टेटमेंट वन कहता है water splitting complex is associated with photosystem two. कह रहे हैं कि वाटर स्प्लिट कॉम्प्लेक्स जो होता है वो फोटोसिस्टम टू से जुड़ा है। वाटर इस, दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है water splitting complex and photosystem two both are physically located on the outer side of the membrane of thylakoid. ये आपसे कह रहे हैं कि दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है water splitting complex and photosystem two both are physically located on the outer side of membrane. बस यहां पर आउटर साइड ऑफ मेम्ब्रेन लिख करके गड़बड़ किया है, इसका मतलब जो स्टेटमेंट टू है वो गलत है और पहला स्टेटमेंट सही है। तो आप सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा बी और आपका स्कोर चल रहा होगा थ्री बाई थ्री। आप सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा बी और स्कोर चल रहा होगा थ्री बाई थ्री। जी, अब जिनको लग रहा है कि पहला वाला तो सही है, स्टेटमेंट वन इज इनकरेक्ट, किसको लग रहा है भाई? वाटर स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स कहां शुरू होता है? फोटोसिस्टम टू। फोटोसिस्टम टू ही तो शुरू होता था, P S one, P S two, P S two तो शुरू होता था जहां पर वाटर स्प्लिट करता था। थोड़ा सा याद रखिए, नहीं तो ये क्वेश्चन अगर गड़बड़ हुए तो आपकी खैरियत नहीं है। इफ देयर इज म्यूटेशन, कह रहे हैं कि अगर म्यूटेशन हो जाए इन साइटोक्रोम, अगर साइटोक्रोम में म्यूटेशन हो जाए देन दिस विल, तो क्या होगा? अगर साइटोक्रोम में म्यूटेशन हो जाए तो क्या होगा? साइटोक्रोम समझ रहे हैं जी? उम्मीद करता हूं कि सब लोग समझ रहे होंगे। ये इस वाली लाइन में साइटोक्रोम बी सिक्स आता था, साइटोक्रोम बी सिक्स याद आया कुछ? जब साइकिल बनती थी जेड स्कीम की, कुछ याद आया? साइटोक्रोम बी सिक्स कह रहे हैं कि अगर इसमें म्यूटेशन हो जाए तो क्या होगा? Inhibit the movement of electron from photosystem two to photosystem one, तो इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट रुक जाएगा। Inhibit the movement of electron from photosystem one to photosystem two, तो आप यहां पर बहुत अच्छे से जानते हैं ये फोटोसिस्टम टू होता है, ये फोटोसिस्टम वन होता है, इसलिए इस स्टेप के आधार पर वन इज करेक्ट। इस स्टेप के आधार पर क्या करेक्ट हो जाएगा? इस स्टेप के आधार पर वन इज करेक्ट कि फोटोसिस्टम टू से फोटोसिस्टम वन में इलेक्ट्रॉन नहीं जा पाएगा। सुमित्रा मुर्मू जी थोड़ा सा याद करने की कोशिश करिए। उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों का आंसर आएगा कि ऐसे केस में अगर साइटोक्रोम सिस्टम में क्या हो जाए, म्यूटेशन हो जाए, तो इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट फोटोसिस्टम टू से फोटोसिस्टम वन की तरफ नहीं हो पाएगा। लगभग सभी लोगों का आंसर करेक्ट होगा। Flow of electron in non cyclic photophosphorylation is, कह रहे हैं कि photo flow of electrons, electrons का जो मूवमेंट होता है in non cyclic photophosphorylation, non cyclic photophosphorylation में वो कैसा होता है? Unidirectional from photosystem 1 to photosystem 2 या यूनिडायरेक्शनल फ्रॉम फोटोसिस्टम 2 से फोटोसिस्टम 1। यहीं पर आपको फंसाता है क्वेश्चन और आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए और आपका सभी का आंसर आ रहा होगा। यूनिडायरेक्शनल होता है फोटोसिस्टम 2 से फोटोसिस्टम 1 की तरफ। गुड इवनिंग प्रदीप मिश्रा जी, फटाफट शुरू रहें और बताने की कोशिश करें। नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन में इलेक्ट्रॉन का जो मूवमेंट होता है वो कहां होता है? यूनिडायरेक्शनल होता है फ्रॉम फोटोसिस्टम 2 से फोटोसिस्टम 1 की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, proton gradient is important across the membrane. कह रहे हैं कि proton gradient is very important across the membrane because, proton gradient बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है अक्रॉस द मेम्ब्रेन बिकॉज, और उम्मीद करता हूं सभी लोगों का बेहतरीन आंसर आएगा। Building up of proton gradient release energy, building up of proton gradient increase the pH towards the lumen side of thylakoid membrane, breakdown of proton gradient release CO2, breakdown of proton gradient release energy. तो सबका आंसर आ रहा होगा सर, जब ये प्रोटॉन का ब्रेकडाउन होता है तो एनर्जी रिलीज होती है। क्या रिलीज होती है? एनर्जी रिलीज होती है। जब इसका ब्रेकडाउन होता है तो एनर्जी रिलीज होती है। Proton gradient is very important across the membrane because breakdown of proton gradient release energy. जब इसका ब्रेकडाउन होता है तो एनर्जी रिलीज होती है। पता नहीं कौन पढ़ा है पीएच इंक्रीज होता है, गंदे। प्रोटॉन जाके वहां जुड़ता है, जब प्रोटॉन जाके वहां जुड़ता है तो किसका फॉर्मेशन होता है? जी सोनू निषाद जी बहुत दिन बाद दिखे, क्या बात है। कनक जी 6 का डी, आरती राजपूत जी, लवलीन पाल जी, फरानाज अंसारी जी, नेहा शर्मा जी, सोनम राजपूत जी, शशिकांत जी, पूजा जय माता जी, सोनम जी, बिंदुसार जी, प्रदीप मिश्रा जी। उम्मीद करते हैं कि लगभग सभी लोगों का गलत आंसर आ रहा था। देखिएगा, proton gradient is very important across the membrane because breakdown of proton gradient release energy. जब इसका ब्रेकडाउन होता है तो एनर्जी रिलीज होती है। Which plant hormone regulator is responsible for triple response? कौन सा प्लांट हार्मोन रेगुलेटर है जो ट्रिपल रिस्पॉन्स के लिए जाना जाता है? Which plant growth regulator is responsible for triple response? इसमें से कौन है जो ट्रिपल रिस्पॉन्स के लिए जाना जाता है? उम्मीद करता हूं सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा। सी टू एच फोर बोले तो इथाइलिन। कौन सा हार्मोन है? ये इथाइलिन हार्मोन है जो ट्रिपल रिस्पॉन्स के लिए जाना जाता है।
और उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा होगा सी टू एच फोर। क्या आएगा? C two H four is the right answer. Next question, choose the incorrect pair. Incorrect pair को चूज करें। इसमें से कौन से, कौन सा इनकरेज, इनकरेक्ट पेयर है? ऑक्सिन का काम होता है टू ग्रो, जिब्रेलिन का काम होता है जिब्रेला फ्यूजिकुराई, साइटोकाइनिन का काम होता है हेरिंग स्पर्म डीएनए, एबीए का काम, एबीए को फ्लावरिंग हार्मोन कहा जाता है। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा होगा कि ऑक्सिन सही है, जिब्रेलिन भी सही है, साइटोकाइनिन भी सही है, ये एब्सिसिक एसिड गलत है। इसे फ्लावरिंग हार्मोन नहीं कहा जाता, फ्लावरिंग हार्मोन फ्लोरिजेन को कहा जाता है। फ्लावरिंग हार्मोन किसको कहा जाता है? फ्लोरिजेन को कहा जाता है। इसलिए इसका गलत आंसर क्या हो जाएगा? इसका गलत आंसर डी हो जाएगा। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आ रहा होगा। जी, लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा A B A. The plant hormone produced by rhizobium for nodulation is, वो कौन सा प्लांट हार्मोन है जो राइजोबियम द्वारा प्रोड्यूस होता है और नोडुलेशन करता है? I B A, N A A, two four D, I A A. Question number 9 important. Rhizobium में नोड्यूलेशन के लिए कौन सा हार्मोन जाना जाता है? और उम्मीद करते हैं सभी का आंसर आ रहा होगा इंडोल एसिटिक एसिड, ये नोडुलेशन के लिए जाना जाता है। नोड्यूल का फॉर्मेशन कौन करता है? नोड्यूल का फॉर्मेशन नोडुलेशन करता है, तो आप बताएंगे ये आई ए ए करता है, इंडोल एसिटिक एसिड। कुछ लोग बता रहे हैं naphthalic acetic acid, indole butyric acid, two four D, ये तो आप सभी लोग जानते हैं कि ये किसकी तरह यूज किया जाता है। बताएंगे टू फोर डी ये वीडीसाइड या हर्बिसाइड की तरह यूज किया जाता है। आई ए ए नोडुलेशन के लिए कौन जाना जाता है? नोडुलेशन के लिए आई ए ए जाना जाता है। Calcium ion is an essential element in plants. Calcium ion एक इसेंशियल एलिमेंट होता है प्लांट में। The major function it performs is, इसका मेजर फंक्शन क्या होता है? Selective permeability of the cell membrane, maintenance of cell turgidity, increase hardness of the cell wall. तो आप सबसे पहले इस आंसर को कट मारेंगे कि ये सेल वॉल को हार्डेस्ट नहीं बनाता, मतलब ये महागलत है। ये परमिबिलिटी को बढ़ाता है, selective permeability of the cell membrane बिल्कुल सही है, maintenance of the cell turgidity बिल्कुल सही है। इसका आंसर डी हो जाएगा। 4, और लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा 4 इज द राइट आंसर। लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा 4 is the right answer. Next question है आपकी स्क्रीन पर, nitrogen is required mainly by which of the following parts of the plant. कह रहे हैं कि नाइट्रोजन मेनली किस पार्ट ऑफ प्लांट्स के लिए रिक्वायर होता है। नाइट्रोजन किस पार्ट ऑफ प्लांट के लिए रिक्वायर होता है। Nitrogen is required mainly by which of the following parts of plant. तो पहला ऑप्शन है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के लिए, आप कहेंगे यस सर। डिफरेंशिएटिंग टिश्यू के लिए नो सर। एपिकल टिश्यू के लिए no sir. Metabolically active cell के लिए यस सर। नाइट्रोजन किसके लिए रिक्वायर्ड होता है? मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के लिए और मेटाबॉलिकली एक्टिव सेल्स के लिए। इस आधार पर आप टिक करेंगे तो आपका आंसर आएगा 1 और 4 दोनों सही। नाइट्रोजन मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के लिए रिक्वायर्ड होता है और मेटाबॉलिकली एक्टिव सेल्स के लिए रिक्वायर्ड होता है। Next question 12, the enzyme used in oxidative decarboxylation is. कौन सा एंजाइम है जो ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन के लिए यूज होता है? और उम्मीद करता हूं कि लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आना चाहिए। कौन सा एंजाइम है, कौन सा एंजाइम है जो ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन के लिए यूज किया जाता है? Pyruvate decarboxylase, pyruvate dehydrogenase, pyruvate hydrogenase, pyruvate dehydrogenase. कौन सा एंजाइम है? तो लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा 12 का 2, B is the right answer. और लगभग सभी लोग आंसर कर रहे हैं पायरुवेट डिहाइड्रोजिनेज, ये एंजाइम है जो ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेज के लिए यूज किया जाता है। जी, लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा 2 या बी। जी अनुपूर्णा सिंह जी नमस्ते, खुश रहिए, कैसे लेट हो गई। 13 number question, which one of the following is complex fifth of the ETS of the inner mitochondrial membrane? इसमें से कौन है जिसे कॉम्प्लेक्स फिफ्थ के नाम से जानते हैं? इसमें से कौन है जिसे कॉम्प्लेक्स फिफ्थ के नाम से जानते हैं? Which one of the following is complex fifth of ETS of inner mitochondrial membrane? Complex fifth के नाम से किसे जाना जाता है? तो आपका आंसर आएगा कि इनर, जब इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन के बारे में बात किया है तो सक्सुनेट डिहाइड्रोजिनेज जो है ये इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पर पाया जाता है। ये इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पर पाया जाता है सक्सुनेट डिहाइड्रोजिनेज। कहां पाया जाता है? तो आप बताएंगे ये पाया जाता है इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पर। कहां पाया जाता है? इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पर पाया जाता है।
Which of the following oxidation required FAD as electron acceptor? इसमें से कौन है जिसमें FAD इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर की आवश्यकता होती है? मतलब अल्फा कीटोग्लूटरेट से सक्सिनिल कोएंजाइम बनता है तब, सक्सिनिक एसिड से फ्यूमरिक एसिड बनता है तब, सक्सिनिल कोएंजाइम से सक्सिनिक एसिड बनता है तब, या फ्यूमरिक एसिड से मैलिक एसिड बनता है तब। तो सबका आंसर आएगा जब सक्सिनिक एसिड से फ्यूमरिक एसिड बनता है तब एफएडी रिक्वायर होता है। कैसे याद रखेंगे? ऐसे याद रखेंगे कि जब फ्यूमरिक एसिड बनता है तो एफएडी रिक्वायर होता है। एफएडी सक्सिनिक एसिड से जब फ्यूमरिक एसिड बनता है तो एफएडी रिक्वायर्ड होता है। आपने देखा होगा ना कि एफएडी निकलता है, एनएडीपीएच निकलता है, एटीपी चेंज होता है, तो वही रिएक्शन पूछ लिया है आपसे। The enzyme is used to catalyze condensation of acetyl group with oxo oxo oxaloacetic acid to yield citric acid. कौन सा एंजाइम है जो यूज होता है ऑक्सैलोएसिटिक एसिड से सिट्रिक एसिड बनाने में? ऑक्सैलोएसिटिक एसिड फर्स्ट प्रोडक्ट होता है सी फोर साइकिल का। तो कह रहे हैं कि ऑक्सैलोएसिटिक एसिड से सिट्रिक एसिड कौन बनाता है? तो बच्चा बच्चा जानता है citrate synthase. Citrate synthase is the right answer. और उम्मीद करते हैं आप में से लगभग कई लोगों का आंसर सही आ रहा होगा। जी, उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का आंसर बिल्कुल सही आ रहा होगा। B is the right answer. The chemo osmotic coupling hypothesis, the chemo osmotic coupling hypothesis of oxidative phosphorylation process that adenosine triphosphate is formed because, कह रहे हैं कि chemo osmotic coupling hypothesis of oxidative phosphorylation propose that ATP is formed because, ATP का फॉर्मेशन होता है क्योंकि, एटीपी का फॉर्मेशन होता है क्योंकि, एटीपी का फॉर्मेशन होता है मतलब एनर्जी का फॉर्मेशन होता है। और एनर्जी का फॉर्मेशन क्यों होता है? क्योंकि high energy bond are formed, ADP is pumped out the matrix, a proton gradient forms across the inner membrane. This is the right answer. Energy का फॉर्मेशन कौन करता है? एनर्जी का फॉर्मेशन करता है प्रोटॉन ग्रेडियंट। जब प्रोटॉन ग्रेडियंट का फॉर्मेशन होता है, फॉर्म करता है अक्रॉस द इनर मेम्ब्रेन, तो एटीपी का फॉर्मेशन होता है। एटीपी का फॉर्मेशन क्यों होता है? तो अभी आपने सीखा था प्रोटॉन ग्रेडियंट के कारण होता है। यहां पर प्रोटॉन ग्रेडियंट आपको दिख रहा है, इसलिए आपका सही आंसर होगा सी। जी, क्लियर जी, उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का आंसर क्लियर होना चाहिए। Sulphur is found as constituent in which of the following amino acid. कह रहे हैं कि सल्फर जो है किस अमीनो एसिड में कॉन्स्टिट्यूएंट के रूप में पाया जाता है? किस अमीनो एसिड में sulphur is found as constituent in which of the following amino acid? Direct question पूछ रहा है, सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड कौन से होते हैं? ये दोनों अमीनो एसिड सल्फर कंटेनिंग होते हैं, जिसमें आपका नाम लिखा है सिस्टीन और मेथियोनिन। और ये सब आपको याद रहना चाहिए, बहुत अच्छे से बहुत बार क्वेश्चन कराया है। Activator of the enzyme reductase is manganese. Manganese deficient plant cell prefers ammonia over nitrate. एक असर्शन दिया है, एक रीजन दिया है, समझिएगा। Activator of enzyme, activator of the enzyme reductase is manganese. कह रहे हैं कि एक्टिवेटर जो एंजाइम रिडक्टेज का है वो मैंगनीज है। This is true. Manganese deficient plant cell prefers ammonia over nitrate, ये भी सही है जी। दोनों ऑप्शन सही हैं, दोनों ऑप्शन सही हैं, both A and R are true. और ये दोनों क्या करते हैं? अमोनिया ओवर नाइट्रेट, इस हिसाब से ये इसका व्याख्या भी कर रहा है। आप कह सकते हैं A is the right answer. इसका आंसर कौन हो जाएगा? दोनों, दोनों सही हैं जी, दोनों सही हैं और व्याख्या भी कर रहे हैं, इसलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा A. A is the right answer. One. Which of the following plant hormone is found in gaseous form? कौन सा प्लांट हार्मोन है जो गैसियस फॉर्म में पाया जाता है? बच्चों वाला क्वेश्चन है, आप सभी लोग उड़ा दिए होंगे कि कौन सा हार्मोन है जो गैसियस फॉर्म में पाया जाता है। तो लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा कि गैसियस फॉर्म में पाया जाने वाला हार्मोन कौन सा है? इथाइलिन है, जिसे सी टू एच फोर से लिखते हैं। ये ट्रिपल रिस्पॉन्स शो करता है। How many gibberellins are reported from different organism such as plant and fungi? कितने आपको अब ये क्वेश्चन आपको पढ़ने को नहीं मिलेगा, लेकिन बताने को मिलेगा कि आपकी, आपने इसमें कौन सा आंसर आपको सही लग रहा है। How many gibberellins are reported from different organism such as plant and fungi? कितने जिब्रेलिन्स को रिपोर्ट किया गया है? तो आप बताएँगे more than hundred, more than hundred gibberellin को रिपोर्ट किया गया है। कितने? मोर देन हंड्रेड। जितने लोगों का सी आंसर आ रहा था उन सभी लोगों का ठीक है। और नीतू यादव जी 25 नहीं, जी। उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें सभी लोगों की क्लियर। मोर देन 100 जिब्रेलिन्स को रिपोर्ट किया गया है। कितने जिब्रेलिन्स को? मोर देन 100। क्या सिचुएशन रही आपकी? 20 में कहां तक पहुंचे? 20 में कहां पहुंचे? 20 में 14 या 20 में 15 या 20 में 16 या 20 में 17, कहां तक आपकी सिचुएशन रही बताने की कोशिश करिएगा। शिवानी तिवारी जी 17 रहा सर, नीतू यादव जी 12 रहा, कोई बात नहीं नीतू जी। जी 17 आज बताएंगे, क्यों नहीं बताएंगे जी। 14, 15, 13, 17 जी। साक्षी भारती जी बहुत अच्छी, very good. Saurabh Maurya ji done, के के प्रजापति जी, फरहनाज अंसारी जी। मतलब जो लोग नहीं बता रहे हैं उनके बारे में हम लोग गेस कर सकते हैं कि वो लोग इसके भी नीचे हैं, कोई बात नहीं। 20 में ये हाल था, सेकंड स्टेप शुरू होने जा रहा है। सेकंड स्टेप को संभालिएगा कि 40 में बेहतरीन पोजीशन आए। आइए 40 के बाद आप बताने के लायक हो जाएंगे। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, आपकी अपनी संस्था the bio and civil junctions में TGT, PGT, LT, GIC, KVS, NVS biology के लिए एक फ्रेश नया बैच गोल्ड बैच के नाम से 18 नवंबर से शुरू किया गया है और इस बैच में आपको दो क्लासेस डेली दी जा रही हैं। इस बैच में आपको दो क्लासेस डेली दी जा रही हैं, Monday to Friday. Monday to Friday आपको दो क्लासेस डेली दी जा रही हैं, टू क्लासेस। मॉर्निंग में 10 बजे, जो लोग आज अपने एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा किए हैं, मॉर्निंग में 10 बजे आपका लोअर बॉटनी सेक्शन चल रहा है। और लोअर बॉटनी सेक्शन आप लोग अगर हैं आपके पास किताबें तो आप सिंह पांडे जैन जी को फॉलो कर सकते हैं, सिंह पांडे जैन जी को फॉलो कर सकते हैं, एक बुक ये है। और आप जिस स्टेट के हैं वहां की एनसीईआरटी फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा आप एक बेहतरीन टेक्स्ट बुक जो मेडिकल एग्जामिनेशन से संबंधित है उसे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा हम आपको दिल्ली नोट्स प्रोवाइड कर रहे हैं, प्लस हम आपको इसके साथ डिफरेंट स्टेट की एनसीईआरटी, डिफरेंट स्टेट्स की एनसीईआरटी को भी दे रहे हैं। और इसके अलावा इतनी चीजें आपको एक क्लास में इतनी चीजें आपको प्रोवाइड की जा रही हैं जो संबंधित है आपके लोअर बॉटनी से। कहीं पर कोई दिक्कत होती है तो Singh Pandey Jain, NCERT, text book medical, Delhi notes, चार, चार का कंसाइज मैटर हम आपको एक क्लास में देते हैं। इसलिए जो हमारा डिटेल बैच होता है उसमें फंजाई की लगभग 22 क्लासेस जा चुकी हैं।
अभी आठ क्लासेस और जाएँगी और तीस क्लास में हम फंजाई को कवर करेंगे, तो आने वाले दिनों में फंजाई से जो भी प्रश्न आएँगे आपके कभी भी कहीं भी गलत नहीं होंगे। चाहे आप TGT का एग्जाम दीजिए, चाहे PGT का दीजिए, चाहे एलटी का दीजिए, चाहे केवीएस का दीजिए, चाहे एनवीएस का दीजिए, चाहे आप अपने झारखंड का दीजिए, राजस्थान का दीजिए, बायोलॉजी सेक्शन कहीं बदलता नहीं है। अगर आपसे कहा जाए बेसिडियोमाइसिटीज में पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसाई आता है तो आता है। वो बेसिडियोमाइसिटीज चाहे आपके झारखंड में पूछा जाए, वो बेसिडियोमाइसिटीज चाहे आपके राजस्थान में पूछा जाए, चाहे उत्तर प्रदेश में पूछा जाए, सबका आंसर यही होगा। उम्मीद करते हैं कि अगर आपसे पूछा जाए कि फंजाई इम्परफेक्टाई किसको कहा जाता है, तो उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों का जवाब आएगा सर फंजाई इम्परफेक्टाई के नाम से ड्यूटेरोमाइसिटीज को जाना जाता है। No one gives wrong answer, सभी को याद है, जहाँ भी पूछा जाएगा आपका आंसर यही आएगा। पॉइजनस मशरूम के नाम से किसे जाना जाता है? आपका आंसर आएगा सर अमेनिटा को जाना जाता है। एगरिकस की फ्रूटिंग बॉडी को क्या कहा जाता है? आपका आंसर आएगा सर बेसिडियोकार्प कहा जाता है। No one gives wrong answer. आपसे पूछा जाए हेप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल किसमें पाई जाती है? आपका आंसर आएगा सैक्रोमाइसिस ऑक्टोस्पोरस में पाई जाती है। डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल किसमें पाई जाती है? आपका आंसर आएगा कि सैक्रोमाइसिस किसमें पाई जाती है? तो आप बताएँगे लुडवाइगाई में पाई जाती है। आपसे पूछा जाएगा हेप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल किसमें पाई जाती है? उम्मीद करता हूँ सभी का आंसर आएगा सैक्रोमाइसिस सेरिवेसी में पाई जाती है। यहाँ तक की बातें आप सभी लोगों को बेहतरीन तरीके से क्लियर होंगी। याद करके रखिएगा, नेवर बी फॉरगेटेड जी, कभी भी मत भूलिएगा। पता है सारा गेम आपके रिवीजन का है, सारा गेम आपके रिवीजन का है, और हमें आप पर, पर यकीन है कि हमने आपको होमवर्क दिया है। क्या हमने आपको होमवर्क दिया है कि आप सभी लोग इकाइनोडर्मेटा, आप सभी लोग इकाइनोडर्मेटा, आप सभी लोग इकाइनोडर्मेटा को रिवाइज करेंगे, मोलस्का को रिवाइज करेंगे। पता नहीं मेरे अंतरात्मा से क्यों आवाज आ रही है कि आप में से 60% लोग हैं जो एनवीएस का एग्जाम नहीं दे रहे हैं, और कह सकते हैं 80% लोग हैं जो एनवीएस में नहीं हैं, नहीं जा रहे हैं, एग्जाम नहीं दे रहे हैं। उनसे मुझे लगता है कि वो सभी लोग मोलस्का के अलावा आर्थ्रोपोडा को भी किनारे लगाने का सोच लिए हैं, और इसके अलावा एनिलिडा को भी किनारे लगाने की सोच लिए हैं। तीनों फोरा को ना लगाइएगा, हम अगले दिन क्लास में उसको लगा देंगे। तो ये चार आप लोग सोच रहा हूँ मैं कि लगता है आप चार का प्लान किए हैं। आप बताइए मेरी गट्स फीलिंग जो कह रही है, क्या हम सही जा रहे हैं? इतनी उम्मीद हम 80% लोगों से करके बैठे हैं, और जो लोग एनवीएस का एग्जाम दे रहे हैं वो अपना जैसे भी अपने को एडजस्ट कर पा रहे हैं, दोस्त एडजस्ट करते रहे, वो तो पूरा रिवीजन करेंगे। क्या हम सही सोच पा रहे हैं? टेल मी फास्ट, सभी लोग बताइएगा।
अरे सोनम राजपूत जी, तीनों फोरा हो गया। ओके ओके, हमें पता है, हमें आपकी कैपेबिलिटी, आपकी कैपेसिटी सच में पता है जी। आप सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा जी। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग जी बहुत अच्छे, वेरी गुड, एक्सीलेंट जी। हमें पता है कि आप में से 20% लोग नहीं दे रहे हैं, और जो लोग नए क्लास में जुड़ना चाह रहे हैं वो पहली क्लास का बायोडेटा तो समझ गए कि आमिर सर की पहली क्लास जो लोअर फंजाई की है वो किस सेक्शन से रही है। और सबसे अच्छी बात है जो दूसरी क्लास है 6 पीएम पर होती है और हमेशा 6 पीएम से लेकर 7:20 तक, 7:25 तक होती है। लेकिन आज इन लोगों को हमने सिर्फ 7 बजे तक पढ़ाया क्योंकि एनवीएस का पेपर सॉल्व कराना था, तो इसलिए आज इनकी क्लास 7 बजे छूट गई। मतलब मिनिमम 1 घंटे की क्लास होती ही है, मैक्सिमम 120 की हो जाती है। तो इसमें हम नॉन कॉर्डेट का टॉपिक पढ़ा रहे हैं और नॉन कॉर्डेट का टॉपिक जो हम फॉलो कर रहे हैं वो हम आरएल कोटपाल जी को लेके चल रहे हैं, आरएल कोटपाल जी को लेके चल रहे हैं। और इनके साथ हमने एक मेडिकल की टेक्स्ट बुक भी फॉलो किया है, मेडिकल टेक्स्ट बुक भी है। इसके अलावा NCERT, you all know very well, NCERT की बुक फॉलो हो रही है। लेकिन मेरी आदत है कि हम आपको डिफरेंट स्टेट जो मुझे इंपॉर्टेंट लगता है, इसलिए मैटर आपके पास हमेशा बॉक्स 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 जाता रहता है, क्योंकि बॉक्स बॉक्स जब मैटर जाता है तो आपके अंदर एक कैपेबिलिटी आती है चीजों को क्लियर करने की। तो ये आपका सोर्स है। इसके अलावा मेरी अपनी दिल्ली नोट्स हैं जिससे हम सभी लोग बेहतरीन तरीके से वहां से भी मैटर लेते हैं। ये आपके 6 पीएम की क्लास का मैटर सोर्स है जहां से आपको टीचिंग कराई जा रही है, जहां से आप तक मैटर प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो आप में से जो लोग इंटरेस्टेड हैं, बैच से जुड़ना चाहते हैं, वो सभी लोग बैच से जुड़ने के लिए इस नंबर पे Whatsapp करें 8756703588 पर लिखकर भेजें ज्वाइन TGT PGT LT biology. दोस्तों एडमिशन की प्रक्रिया कंटिन्यू है, मंडे टू फ्राइडे आपकी क्लास होती है, सैटरडे को प्रैक्टिस सेशन होता है। और ये सैटरडे को जब प्रैक्टिस सेशन होगा तो आ, आने वाले सैटरडे में सिलेंट्रेटा का होगा, प्लस फंजाई में पक्सीनिया ग्रामिनिस टिटिसाई, प्लस आप बता सकते हैं कि ईस्ट इनका, और प्लस आप बता सकते हैं पाइथियम और एल्बिगो कैंडिडा, एल्बिगो कैंडिडा, इनसे टॉपिक होंगे। लगभग 100 प्रश्नों की श्रृंखला होगी जो हम सभी लोग क्लास में सैटरडे को 10 बजे करते हैं और 10 बजे क्लास में हमारा प्रैक्टिस सेशन होता है। जो आप वीकली पढ़े रहते हैं वो आपके रिवीजन का कार्य अच्छे से करा देता है। तो आप में से जो लोग इंटरेस्टेड हैं, बैच से जुड़ना चाहते हैं, तो बिल्कुल शीघ्र जुड़ें और अपने चीजों को बेहतर बनाने की कोशिश करें। धीरे-धीरे आपके द्वारा किया गया कार्य, और सबसे अच्छी बात है कि आपको जो टीचिंग है वो बाइलिंगुअल होती है, मतलब आपको कभी भी अनकंफर्टेबल फील नहीं होगा किसी सेंटेंस को समझने में, ना तो किसी सेंटेंस को लिखने में। No problem at all. Next question, हम सा-, चाहते हैं कि इस 20 की स्कोरिंग आपकी बहुत जबरदस्त चलनी चाहिए। 20 बाई 20 में चाहिए, 20 बाई 19 में चाहिए, 20 बाई 18 में चाहिए। बस ये तीन मेरी अपेक्षा आपसे है। देखते हैं, Huxley is the father of, Huxley को किसका पिता समझा जाता है? हक्सले को किसका पिता समझा जाता है? तो आप बताएँगे टैक्सोनॉमी के तो होते नहीं है, टैक्सोनॉमी के तो ये है नहीं, ये नियो सिस्टमैटिक्स के फादर हैं। ये किसके फादर हैं? ये नियो सिस्टमैटिक्स के फादर हैं। इन्हें नियो सिस्टमैटिक्स का फादर जाना जाता है। He is known as father of neo systematics. Flagellated male gametes are present in all the three of which one of the following sets? कह रहे हैं कि इसमें से किसमें फ्लैजिलेटेड, फ्लैजिलेटेड मेल गैमीट्स पाया जाता है? फ्लैजिलेटेड मेल गैमीट्स किसमें पाया जाता है? एंथोसिरॉस में, फ्यूनेरिया में, स्पायरोगायरा में, जिग्नेमा में, सेप्रोलिग्निमा में, हाइड्रिला में। हाइड्रिला आया answer cut, Fucus, Marsilea answer cut, Riccia, Dryopteris, Cycas answer cut. तो आप सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा, इसका सही आंसर है फ्यूनेरिया में सर देखने को मिलता है, एंथोसिरॉस में देखने को मिलता है, स्पायरोगायरा में देखने को मिलता है। इन सभी में क्या होता है? इन सभी में फ्लैजिलेटेड मेल गैमीट पाया जाता है। लगभग सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट है, लगभग सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। आप जिम्नोस्पर्मिक लीफ, जिम्नोस्पर्म के लीफ में 16 क्रोमोसोम्स हैं। The number of chromosomes in its endosperm, इसके इंडोस्पर्म में कितने क्रोमोसोम होंगे? कह रहे हैं कि इसके लीफ में कितने हैं? लीफ में 16 हैं, तो इंडोस्पर्म में कितने होंगे? तो आप बताएँगे लीफ को हम लोग 2n कहते हैं, 2n बराबर 16, 2n बराबर 16, इंडोस्पर्म इसका हैप्लॉइड होता है, तो n बराबर 16 अपॉन 2 बराबर 8। इतनी मैथ तो आप सबको आती है, 8 इज द राइट आंसर, और लगभग सभी लोगों का 8 करेक्ट आंसर आ रहा होगा जी। Next question, meristematic tissue is, meristematic tissue होते हैं, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में एबिलिटी होती है, किस चीज की एबिलिटी होती है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में? Have ability to division, does not have ability to division, आप कहेंगे आंसर मिल गया। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू वो टिश्यू होते हैं जिनके अंदर एबिलिटी ऑफ डिवीजन पाई जाती है, और यही दो ऑप्शन से आपका ऑप्शन क्लियर हो गया, have ability of division.
Phloem conducts food by, phloem conduct food by, phloem food को कंडक्ट करता है किसके द्वारा? जाइलम फाइबर के द्वारा, जो टिक करे उससे गंदा सड़ा कोई नहीं हो सकता। जाइलम पैरेन्काइमा के द्वारा और गंदा हो सकता है बास्ट फाइबर के द्वारा। इसका सही आंसर है आप सभी का आ रहा होगा सियूब ट्यूब एलिमेंट। जी, लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, क्योंकि ये किसके पार्ट हैं? ये पार्ट हैं जाइलम के, ये जाइलम के पार्ट हैं, बास्ट फाइबर फ्लोएम का पार्ट है, लेकिन फूड का ट्रांसपोर्टेशन कौन करता है, फूड का कंडक्शन कौन करता है? फ्लोएम करता है। Which of the following are required in minimum amount by human? इसमें से कौन है जो ह्यूमन को मिनिमम अमाउंट में चाहिए? मनुष्य को मिनिमम अमाउंट में क्या चाहिए? Iron, iodine, carbon, manganese, copper, oxygen. आप कहेंगे सर ये गलत हो गया, मनुष्य को ऑक्सीजन मिनिमम अमाउंट में नहीं चाहिए, ज्यादा चाहिए। Iron, iodine, manganese, copper, zinc, fluorine चलेगा सर। मिनिमम अमाउंट में क्या चाहिए आप बताएंगे? 26 का B answer correct. Iron, iodine, manganese, copper, zinc, fluorine, ये मिनिमम अमाउंट में चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, उम्मीद करता हूं लगभग सही होगा, और जो लोग ए धोखे से टिक किए थे अब कभी गलती नहीं करेंगे। In the homeostatic control of blood sugar level which organ functions respectively as modulator and effector? कह रहे हैं इसमें से कौन सा ऑर्गन है जो मॉड्यूलेटर और इफेक्टर की तरह फंक्शन करता है? मॉड्यूलेटर की तरह कौन फंक्शन करता है और इफेक्टर की तरह कौन करता है? तो मॉड्यूलेटर की तरह हमारा फंक्शन करता है हाइपोथैलेमस, और रेगुलेटर की तरह कौन फंक्शन करता है? Islet of Langerhans. Clear? उम्मीद करते हैं सभी लोगों का लगभग सही आंसर आ रहा होगा कि हाइपोथैलेमस जो होता है ये शुगर लेवल में मॉड्यूलेटर की तरह फंक्शन करता है, आइलेट ऑफ हैंस जो लैंगरहैंस है वो आपका रेगुलेटर की तरह फंक्शन करता है। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा। जी, उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, 28, the alveoli of lungs are lined by. बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि एल्वियोलाई ऑफ लंग्स पर किसकी लाइनिंग होती है? सिंपल एपिथेलियम की, स्क्वामस एपिथेलियम की, क्यूबॉइडल एपिथेलियम की, कॉलुमनर एपिथेलियम की। उम्मीद करता हूं लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा सर स्क्वामस एपिथेलियम की। याद रखिएगा कि एल्वियोलाई ऑफ लंग्स पर कौन सी लाइनिंग होती है? स्क्वामस एपिथेलियम की। क्वेश्चन में आया है, इन सब के बारे में हमने डिटेल में समझाया है, पहले की क्लास में डिटेल में समझाया है।
Haemoglobin is a, haemoglobin क्या है? रिप्रोडक्टिव पिगमेंट है, रिस्पिरेटरी पिगमेंट है, कार्बोहाइड्रेट है या फैट है? तो बच्चा बच्चा जानता है haemoglobin is a respiratory pigment, haemoglobin is a respiratory pigment. और उम्मीद है सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। और 10 क्वेश्चन होने को हैं, देखते हैं कितने लोग अपने को 10 बाई 10 पर स्टैंड किए हैं। Which of the following statement is correct? इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? Viruses are obligate parasite, all fungi are pathogenic, all alga are eukaryotic, bacteria are always harmful to mankind. उम्मीद करता हूं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा कि वायरसेस आर ऑब्लिगेटरी पैरासाइट। जी, आप बताने की कोशिश करिएगा आपका स्कोर क्या रहा, कितने लोग हैं जो 10 बाई 10 हैं, कितने लोग हैं जो 10 बाई 9 हैं, कितने लोग हैं जो 10 बाई 8 हैं। मुझे लगता है कि ninety eight point, sorry, ninety nine point two percent लोग हैं जो 10 बाई 10 होंगे। जी, बताने की कोशिश करिएगा। जी, के के Prajapati ji, it is not good. जी, मुझे पता है कि ज्यादातर लोग अभी इस समय 10 बाई 10 होंगे जी, क्योंकि क्वेश्चन ऐसे डेंजर नहीं थे जो आपको कहीं से हिला सकते थे, लेकिन फिर भी अगर आपसे गलती हुई एक आध दो तो उसको संभालिए। 10 बाई 10 का मामला चलना चाहिए था क्योंकि बेहतरीन सेशन था। आगे चलते हैं जी, फिर भी स्कोरिंग ठीक रही। मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित को मैच करें। हम वन बाय वन पर चलना शुरू कर रहे हैं। Match the following, Anthoceros, Cycas, Adiantum, Sargassum. जी, उम्मीद करते हैं सभी लोगों का बेहतरीन आंसर आएगा। देखते ही आप समझ गए कि साइकस की बात करें तो male gamete, Cycas male gamete, देखने की कोशिश करिएगा। उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों का आंसर करेक्ट होना चाहिए। Cycas male gamete, largest ovule, यहां पर मेल गैमीट हटाइए, साइकस में लार्जेस्ट ओव्यूल होता है जी। और एडियंटम, एडियंटम को बच्चा बच्चा जानता है, क्या बोलते हैं? वॉकिंग फर्न। एडियंटम को क्या बोलते हैं? वॉकिंग फर्न बोलते हैं। सारगासम, देखिएगा और बताइएगा, सारगासम, सारगासम को क्या बोलते हैं? आप बताएंगे सर, सारगासम को क्या बोलते हैं? सारगासम क्या है? एल्गा है। एंथोसिरास को क्या बोलते हैं? आप बताएंगे एंथोसिरास को बोलते हैं हॉर्नवॉट। यहां पर देखने की कोशिश करिएगा, ए का 1, बी का 5, सी का 4, डी का 3। लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, 1 बाई 1 का मामला होगा। लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, 1 बाई 1 का मामला होगा। जी अभिषेक गिरी जी, कुमारी खुशबू जी बताने की कोशिश करिएगा। Next question, question number 32, the macronutrient which is an essential component of all organic compounds yet not obtained by plants from soil is, कहने की the macronutrient which is an essential component of all organic compound yet not obtained by plant from soil. इसमें से कौन है जो प्लांट को सॉइल के द्वारा नहीं मिलता? प्लांट को सॉइल के द्वारा क्या नहीं मिलता? प्लांट को सॉइल के द्वारा कार्बन मिलता है, फास्फोरस मिलता है, मैग्नीशियम मिलता है, लेकिन सल्फर जो है ये सॉइल के द्वारा नहीं मिलता। ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन सॉइल के द्वारा नहीं मिलता। देखिएगा जी, the macronutrient which is an essential component of all organic compounds yet not obtained by plants from the soil, जो प्लांट को सॉइल के द्वारा प्राप्त नहीं होता। क्लियर? प्लांट को, plant not obtained by plant from the, ये तो प्लांट को ऑब्टेन्ड होता है, फास्फोरस भी, मैग्नीशियम भी, सल्फर ऑब्टेन्ड नहीं होता जी। उम्मीद करता हूं कि अब मामला गड़बड़ा गया होगा, कुछ लोग टू बाई वन होंगे, कुछ लोग टू बाई टू चल रहे होंगे। Next question, photosynthetic pigment, photosynthetic pigment in chloroplast are embedded in the membrane of, कह रहे हैं कि फोटोसिंथेटिक पिगमेंट जो है कहां पर एम्बेडेड होते हैं, किसके chloroplast, photosynthetic pigment in chloroplast are embedded in the membrane of, किसकी मेम्ब्रेन में एम्बेडेड होते हैं? बच्चा बच्चा जानता है थाइलाक्वाइड, इसलिए कुछ लोगों की स्कोरिंग थ्री बाई थ्री और कुछ लोगों की थ्री बाई टू हो गई, कुछ लोगों की स्कोरिंग थ्री बाई टू हो गई और कुछ लोग थ्री बाई थ्री पर चल रहे हैं। Steps of respiration are controlled by, कह रहे हैं कि स्टेप्स ऑफ रिस्पिरेशन को कौन कंट्रोल करता है? Steps of respiration are controlled by, respiration के स्टेप्स को कौन कंट्रोल करता है? Substrate, enzymes, hormones, bile juice. बच्चा बच्चा जानता है एंजाइम्स, और जितने लोगों ने एंजाइम्स आंसर टिक किया होगा सब लोगों का आंसर करेक्ट है। फरानाज जी सुधर जाइए, बिंदुसार जी सुधर जाइए, सबस्ट्रेट नहीं एंजाइम्स। कौन रेगुलेट करता है स्टेप ऑफ रिस्पिरेशन को? तो एंजाइम रेगुलेट करता है। 35, the organelles associate with aerobic respiration, इसमें से कौन सा ऑर्गेनेली है जो एरोबिक रिस्पिरेशन के लिए जाना जाता है? एरोबिक रिस्पिरेशन के लिए कौन जाना जाता है? क्लोरोप्लास्ट, सेंट्रियोल, न्यूक्लियस और माइटोकॉन्ड्रिया। बच्चा बच्चा जानता है mitochondria is known for aerobic respiration.
Mitochondria is known for aerobic respiration. Mitochondria aerobic respiration के लिए जाना जाता है और लगभग सभी लोगों का आंसर ठीक चल रहा होगा। आप बीच-बीच में आंसर गड़बड़ा देते हैं, मुझे गुस्सा दिला देते हैं। क्लियर? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा mitochondria is the right answer. Which of the following flowers shows systematic seismonastic movement? कौन सा फ्लावरिंग प्लांट है जो सिस्मोनेस्टिक मूवमेंट शो करता है? सिस्मोनेस्टिक मूवमेंट कौन शो करता है? मतलब छूने के बाद कौन मुरझा जाता है? बच्चा बच्चा जानता है कि मुरझा जाता है छुई मुई, उसे बोलते हैं मिमोसा प्यूडिका। क्या बोलते हैं? Mimosa pudica. Touch me not, इसे हम लोग टच मी नॉट बोलते हैं। बताइएगा फॉरगेट मी नॉट किसको बोला जाता है? Forget me not, forget me not किसको बोला जाता है? किस प्लांट को फॉरगेट मी नॉट बोला जाता है? टेल मी फास्ट, देखते हैं आप में से कितने लोगों का आंसर आता है। जी सुरेश गौर जी, लाजवंती को टच मी नॉट बोला जाता है। किसको बोलता है? बोलते हैं फॉरगेट मी नॉट। किस प्लांट को फॉरगेट मी नॉट के नाम से जानते हैं? जी देखते हैं किसका आंसर आता है। निकिता गुप्ता जी, नेहा शर्मा जी, सुरेश गौर जी, सोनम राजपूत जी, हमें नहीं पता sir, mother in law Farah, Farah Naz Ansari ji, Lajwanti sir नहीं पता। अरे जी नीलम पांडे जी, हमने बताया था पर याद नहीं है सर, याद नहीं आ रहा है, आपने पढ़ाया है, आप बताए थे सर बट भूल गए हैं, सुधर जाइए जी। उम्मीद करते हैं कि लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा। जी सॉरी, सॉरी से काम नहीं चलता है, आप सभी लोग ढूंढ लीजिएगा। एम से है कुछ, कुछ लोग बता रहे हैं एम से है जी। अब एक बार इसी बहाने आप अपनी कॉपी को खोलिएगा, फॉरगेट मी नॉट कहां पढ़ाया है खोज लीजिएगा। Which of the following statement is true with regard to light reaction of photosynthetic mechanism in plants? Which of the following statement is true? इसमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है with regard to light reaction of photosynthetic mechanism? कौन सा इसमें से करेक्ट है? पढ़िएगा। Chlorophyll, chlorophyll A occurs with peak absorption at 680 nanometer in photosystem 1 and 700 nanometer in photosystem 2. Magnesium and sodium ions are associated with photolysis of water.
Oxygen is evolve during cyclic photophosphorylation. Photosystem 1 and photosystem are 2 both involve in non cyclic photophosphorylation. उम्मीद करते हैं आंसर सभी को मिल गया होगा। उम्मीद करते हैं करेक्ट स्टेटमेंट कौन है? फोटोसिस्टम 1 और photosystem 2 are both involve in non cyclic photophosphorylation. This is the right answer. Chlorophyll A occurs with peak absorption at 680 nanometer in photosystem 1 and 700 nanometer in photosystem 2. आप इसको भी देख करके देख रहे होंगे तो यहाँ पर क्लोरोफिल ए दिया हुआ है, इसलिए गड़बड़ है। तो इसका सही आंसर कौन सा है तो आप बताएँगे दिस इज द ट्रू कि नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन में क्या होता है, फोटोसिस्टम 1 और फोटोसिस्टम 2 दोनों पार्टिसिपेट करता है। अमित शाक्य जी, जी उम्मीद करते हैं यहाँ तक का मामला क्लियर सभी लोगों का आ रहा होगा। 4 is the right answer. Majority of plants use, ज्यादातर पौधे यूज करते हैं biotic agent for pollination, non biotic agent for pollination, air for pollination, animal for pollination. Majority of pollination, majority of plants में पॉलिनेशन होता है, आप सभी बताएँगे मेजॉरिटी ऑफ प्लांट्स में पॉलिनेशन जो होता है वो या तो वाटर के द्वारा होता है, या तो विंड के द्वारा होता है, या तो वाटर के द्वारा होता है, या तो विंड के द्वारा होता है, इसलिए इसे non bio, non biotic agent कहा जाता है। Majority of plants use non biotic agent for pollination, ये नॉन बायोटिक एजेंट यूज करते हैं पॉलिनेशन के लिए। Most important, during early and middle fetal life, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कह रहे हैं कि early and middle fetal life the testis are located in the, कह रहे हैं कि जब फीटस एम्ब्रियो, जब फीटस पल रहा होता है तो उसके मिडिल में और अर्ली में उसकी टेस्टिस कहाँ प्रेजेंट होती है? इंग्विनल कैनाल में, एब्डोमिनल कैविटी में, पेल्विक कैविटी में, स्क्रोटल सैक में। सबका आंसर आ रहा होगा। पहले ये एब्डोमिनल कैविटी में होती है, बाद में ये स्क्रोटल में आती है। अभिषेक यादव जी, श्रीधर तिवारी जी, जी बताने की कोशिश करिएगा सभी लोग। लगता है श्रीधर जी पता नहीं था आपको। Arrhenotoky is also called, arrhenotoky most important, arrhenotoky is also called, arrhenotoky को और किस नाम से जानते हैं? हैप्लॉइड पार्थिनोजेनेसिस के नाम से जानते हैं। अर्हेनोटॉकी, अर्हेनोटॉकी को किस नाम से जानते हैं? हैप्लॉइड पार्थिनोजेनेसिस के नाम से जानते हैं। अगर आप लोगों में करेक्ट आंसर होगा तो इसे हैप्लॉइड पार्थिनोजेनेसिस कहते हैं। क्या कहते हैं? हैप्लॉइड पार्थिनोजेनेसिस कहते हैं। अब बताइएगा 20 में आपकी स्कोरिंग कहाँ रही? 20 में कितने लोग 20 रहे, कितने लोग 20 में 19 रहे, कितने लोग 20 में 18 रहे, और एक गलत करके कितने लोग 20 में 17 रहे? टेल मी फास्ट।
मुझे लगता है ज्यादातर लोग अपनी स्कोरिंग 20 बाई 18 किए हैं, ज्यादातर लोग अपनी स्कोरिंग 20 बाई 18 पर चल रहे होंगे, आई होप सो। जी इस बार देखिए सोनी निषाद जी ने सब कुछ बचा दिया। आरती राजपूत जी ने, आरती राजपूत जी ने 16 बाई 20 को चेस किया है। हाउ इट पॉसिबल? 19 हो गया सर, ओके। एरहेनोटॉकी बिल्कुल याद रखना, एरहेनोटॉकी हेप्लॉइड पार्थेनोजेनेसिस के नाम से जाना जाता है। श्रीधर तिवारी जी, फरानाथ जी आपका आंसर दे दिया गया जी। ड्रेसिना को मदर इन लॉ कहा जाता है। पीयूष कुमार यादव जी, प्रवेश कुमार जी बहुत अच्छे, निकिता जी वेरी गुड, सौरभ जी अच्छे नहीं बहुत अच्छे, Pratiksha ji good, Vishal R Verma ji 16 chromosome में अभी इतने पीछे चल रहे हैं आप। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। 40 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, 41 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। The technique called gamete intrafallopian transfer, technique को gamete, the technique called gamete intrafallopian transfer GIFT is recommended for the females. कह रहे हैं कि ये टेक्निक फीमेल को रिकमेंड की जाती है, कौन सी? Gamete intrafallopian transfer. Who can not produce ovum, जो ओवम को प्रोड्यूस नहीं कर सकती उनके लिए, या who can not retain the foetus inside the uterus उनके लिए, या who cervical canal is too narrow to allow the passage of the sperm उनके लिए, या who can not provide suitable environment for fertilization उनके लिए। तो आप बताएँगे सर ये जो gamete intra fallopian, gamete intrafallopian transfer है ना, ये उन फीमेल्स के लिए है who can not produce ovum, जो ओवम प्रोड्यूस नहीं कर सकती उनके लिए ये टेक्निक है कि इस टेक्निक के माध्यम से ओवम को इंटर कराया जाता है, फिर उसके बाद उसमें फर्टिलाइजेशन होता है, फिर उनमें बेबी बर्थ होती है। तो ये किसके लिए पॉसिबल है, किसके लिए है? तो who can not produce ovum, जो ओवम प्रोड्यूस नहीं कर सकती। गायनेकोमास्टिया, उम्मीद करते हैं क्वेश्चन को देखते ही आप उछल गए होंगे। Gynaecomastia is common feature seen in, gynaecomastia ऐसे पुरुष जिनके अन-, जिनमें, जिनके स्तन डेवलप हो जाते हैं, ब्रेस्ट डेवलप हो जाते हैं, उन्हें गायनेकोमास्टिया कहा जाता है। ऐसे पुरुष किस सिंड्रोम में देखने को मिलता है? क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में देखने को मिलता है। किस सिंड्रोम में देखने को मिलता है? क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में देखने को मिलता है। आई होप सो कि आप सभी लोगों का बेहतरीन आंसर चल रहा होगा।
Two by two. Turner syndrome, अब आपको बताना है ये टर्नर सिंड्रोम किसको होता है, तो आप बताएँगे सर ये टर्नर सिंड्रोम तरुण को नहीं होता बल्कि किसको होता है? ये तरुण को नहीं होता बल्कि माया को होता है। और इसमें माया क्या हो जाती है? ये माया फीमेल स्टेराइल हो जाती है। क्या हो जाती है? फीमेल स्टेराइल हो जाती है। याद रखना कि जो टर्नर सिंड्रोम है ये तरुण को नहीं होता, ये माया को होता है और माया क्या हो जाती है? Sterile female. डन। <coughs> उम्मीद करते हैं यहाँ तक की बातें आप सभी लोगों की clear. Next question, question number 44 आपकी स्क्रीन पर। Which of the following metal is present in vitamin B twelve? B twelve में कौन सा मेटल पाया जाता है? Tell me fast. B twelve में कौन सा मेटल पाया जाता है? बच्चे बच्चे का आंसर आ रहा होगा कोबाल्ट, और सभी लोग चल रहे होंगे फोर बाई फोर। फटाफट बताइएगा, थोड़ा सा ये वाला स्कोर देखना है कि आप में से कितने लोग हैं जो फोर बाई फोर चल रहे हैं। टेल मी, फटाफट बताइएगा आप में से कितने लोग हैं जो फोर बाई फोर चल रहे हैं। फोर बाई फोर जी, फोर बाई फोर अच्छा है जी, लगभग ठीक चल रहा है फोर बाई फोर। कुछ लोग हैं three by four. How many human teeth appears twice during the life span of an individual? कह रहे हैं कि कितने दांत होते हैं जो दोबारा निकलते हैं। How many, how many teeth appears twice during life span of an individual? एक इंडिविजुअल के लाइफ स्पैन में कितने दांत दो बार निकलते हैं? तो आप बताएँगे जितने निकल, जितने रहते हैं उतने गिरते हैं, गिर करके फिर से निकलते हैं, तो 20 निकलते हैं फिर से। जितने रहते हैं उतने गिरते हैं, उतने गिर के निकलते हैं, इसलिए 20, इसीलिए ये दो बार हो जाते हैं। और एक बार 12 आते हैं और वो 12 के 12 रह जाते हैं, इसलिए वो वन टाइम हो गए हैं। Which of the following is called detritivore? किसे डेट्राइटिवोर कहा जाता है? Which of the following is, which of the following is called as detritivore? किन्हें डेट्राइटिवोर कहा जाता है? जैसे ही नाम आपके सामने आता है डेट्राइटस, डेट्राइटस, वैसे आप क्या बोलते हैं? आप बोलते हैं सर डेट्राइटस मतलब होता है जो क्या खाते हैं, जो डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर खाते हैं, जो एनिमल फीडिंग ऑन प्लांट खाते हैं, प्लांट फीडिंग ऑन एनिमल खाते हैं, एनिमल फीडिंग ऑन अदर प्लांट खाते हैं। तो आप बताएँगे सर ये डिटेई मतलब होता है जो डेड ये डेड सॉइल डिके ऑर्गेनिक मैटर खाते हैं, dead soil decay organic matter खाते हैं उन्हें डिटेरियो, डेटर, डेट्राइटस कहते हैं। और डिटेरिटियोर किसको कहा जाता है? ऐसे एनिमल को कहा जाता है जो डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर खाते हैं। उम्मीद करता हूं लगभग सभी लोगों का आंसर करेक्ट आ रहा होगा। A is the right answer. और विशाल आर वर्मा जी लिख रहे हैं सर अर्थवार्म जो है ये एक डेट, डेट्राइटिवोर है। क्या है? डेट्राइटिवोर है अर्थवार्म, जो मिट्टी खाता है, जो मिट्टी खाता है उसे ही बोलते हैं detritivore. Read the following statement, read the following statement, following statements को पढ़िए। In human small intestine is the longest portion of the alimentary canal, 100% done है। Absorption of digested food requires a very large surface area, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। आप कह सकते हैं both the statement are correct. In human small intestine, human में जो स्मॉल इंटेस्टाइन होती है वो क्या होती है? Both in human small intestine, आंत में जो स्मॉल इंटेस्टाइन होती है longest portion of alimentary canal, alimentary canal की लॉन्गेस्ट पोर्शन होती है। Absorption of digested food requires a very large surface area. Absorption of food, digested food, identify the correct choice on the two statement. इसमें दोनों स्टेटमेंट में करेक्ट चॉइस बताना है, तो आप क्या बताएंगे? Both are correct. जी वंदना कुमारी जी, लोकेश शर्मा जी, सुमित्रा मुर्मू जी, खुशबू गौतम जी, आरती गुप्ता जी, good evening. Statement and both are correct. उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की correct. Both are correct, done जी। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का यहां तक का मामला क्लियर जी, clear to all. Rennin is, rennin is secreted in which part of alimentary canal? Rennin जो है एलिमेंट्री कैनाल के किस पार्ट से सिक्रीट होती है? ये रेनिन एंजाइम कहां सिक्रीट होता है? एलिमेंट्री कैनाल में ये कहां सिक्रीट होता है? बताने की कोशिश करिएगा। ये रेनिन एंजाइम एलिमेंट्री कैनाल में कहां सिक्रीट होता है? टेल मी फास्ट, सभी लोग बताइएगा ये कहां सिक्रीट होता है? रेनिन एंजाइम कहां सिक्रीट होता है? उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा जी, फटाफट बताइएगा। उम्मीद करता हूं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा।
जी लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है। स्टमक कहां सिक्रेट होता है? Stomach is the right answer, stomach is the right answer. और कुछ लोग, हाँ बिल्कुल, A is the right answer. ये कहां सिक्रेट होता है? तो आप बताएंगे सर ये स्टमक में सिक्रेट होता है। Systematic botany means, systematic botany means, systematic botany का मतलब क्या होता है? System analysis, systematic arrangement of organs of plants, systematic study of organelle and tissue, methodical study of plants dealing with identification, naming and classification. तो आप बताएंगे D is the right answer. Methodical study of plants dealing with identification, naming and classification. इसका आपका आंसर क्या हो जाएगा? आप सभी का आंसर हो जाएगा डी। सिस्टमेटिक बॉटनी क्या होती है? आप सभी लोगों का आंसर हो जाएगा D. Next question, 50 number question, National Botanical Research Institute is situated in, National Botanical Research Institute is situated at, ये कहां से सिचुएटेड है? एनबीआरआई, याद रखना नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट ये कहां लोकेटेड है? उत्तर प्रदेश लखनऊ में। और सभी को याद रहना चाहिए ये लखनऊ उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है। और आपका स्कोरिंग अच्छा रहा होगा 10 में से। Which one of the taxonomic aids can give comprehensive account of any one genus or family at a particular time? कह रहे हैं which one of the taxonomic aids can give a comprehensive account of any one genus or family at a particular time. एक पर्टिकुलर टाइम पर किसी एक जीनस या फैमिली के बारे में जो कंप्रिहेंसिव अकाउंट बनाया जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? जो एक के बारे में बता बनाया जाता है उसे हम लोग मोनोग्राफ कहते हैं। उसे हम लोग क्या कहते हैं? आपने ऑप्शन नहीं देखा ढंग से, उसे हम लोग मोनोग्राफ कहते हैं। ऑप्शन ढंग से देखिए, उसे हम लोग मोनोग्राफ कहते हैं। आप सभी लोग यहीं फंसे रह गए टैक्सोनॉमिक की हर्बेरियम फ्लोरा में। और इसका सही आंसर क्या हो गया? इसका सही आंसर हो गया monograph. Which one of taxonomic aids can give a comprehensive account of one genus or family at a particular time? This is monograph. Next question, Siberian cranes are regular visitors of, Siberian crane किसका रेगुलर विजिटर्स हैं? तो उम्मीद करता हूं साइबेरियन क्रेन का नाम सुनते ही आप सभी लोगों को याद आ जाता है कि साइबेरिया से आने वाली क्रेन जो है वो राजस्थान के भरतपुर सेंचुरी में आकर रुकती है। भरतपुर सेंचुरी राजस्थान। उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का आंसर क्लियर।
जी सभी आंसर पढ़ा करिए, कोई जल्दीबाजी आप लोगों को नहीं है। क्यों जल्दीबाजी करते हैं? 53, which of the following is obtained from genetic engineering, इसमें से कौन है जो जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा प्राप्त हुआ? Which of the following is obtained from genetic engineering, इसमें से कौन है जो जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा प्राप्त हुआ? Haemoglobin, glucose, golden rice, none of this. सभी का आंसर आ रहा होगा golden rice is the right answer. सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा golden rice is the right answer, और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का आंसर गोल्डन राइस चल रहा होगा। जी, golden rice is the right answer. Next question 54, human insulin is being commercially produced from a transgenic species of, कह रहे हैं कि human insulin is being commercially produced from the transgenic species of, किसकी ट्रांसजेनिक स्पीसीज को यूज करके ये प्राप्त हुआ है? बच्चा बच्चा जानता है सर कि इंसुलिन जो कि ह्यूमन इंसुलिन जिसे ह्यूमुलिन कहा जाता है वो प्राप्त हुआ है इशर्शिया कोलाई से। किससे प्राप्त हुआ है? Escherichia coli is the right answer. Plants which behave as mesophytes in rainy season and xerophyte in summer, ऐसा प्लांट जो मीजोफाइट की तरह रेनी सीजन में बिहेव करता है और जीरोफाइट की तरह गर्मी में बिहेव करता है, ऐसे प्लांट को किस नाम से जानते हैं? ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपको परेशान करते हैं। मीजोफाइट रेनी सीजन में, रेनी सीजन में मीजोफाइट की तरह होता है और जीरोफाइट होता है समर सीजन में। तो ऐसे प्लांट को जीरोफाइट तो कहेंगे नहीं, मीजोफाइट तो कहेंगे नहीं, ऐसे प्लांट को कहते हैं ट्रोफोफाइट्स। क्या कहते हैं? ट्रोफोफाइट्स। जी, ऑप्शन दो में से आपको डिसाइड करना था तो tropophyte is the right answer. जितने लोगों ने डिसाइड करके ट्रोफोफाइट्स टिक किया था उन सभी लोगों का बेस्ट था। जितने लोगों ने ट्रोफोफाइट सेट किया था सभी लोगों का बेस्ट था। सोनम राजपूत जी क्लियर? उम्मीद करते हैं कि यहां तक का मामला आप सभी लोगों का क्लियर। जी नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 56 आपकी स्क्रीन पर। The closely related morphologically similar sympatric population but reproductively isolated are designated as, कह रहे, कह रहे हैं कि closely related morphologically similar sympatric population but reproductively isolated are designated as, हम लोग क्या कहते हैं? डीम्स कहते हैं, क्लोन्स कहते हैं, क्लीन्स कहते हैं या सिबलिंग स्पीसीज कहते हैं। तो आप बताएंगे ऐसे स्पीसीज को सिबलिंग स्पीसीज कहते हैं। क्या कहते हैं? सिबलिंग स्पीसीज कहते हैं। This is known as sibling species. बहुत अच्छे, वेरी गुड। मुझे लगता है इस बार 20 बाई 20 चलने का मामला लोगों का है। देखते हैं, the organism inhabiting a common environment belong to the same. बहुत अच्छा question. The organism inhabiting, <clears throat> the organism inhabiting a common environment belong to the same, belong to the same species, belong to the same genus, belong to the same population, belong to the same community. आपका आंसर आएगा belong to the same community. जो सेम कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं वो कॉमन एनवायरनमेंट में रहते हैं। सेम कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं वो कॉमन एनवायरनमेंट में रहते हैं। और जो सेम स्पीसीज को बिलोंग करेंगे वो एक कम्युनिटी में कैसे रहेंगे? सेम स्पीसीज को बिलोंग करेंगे वो कॉमन एनवायरनमेंट में रहेंगे? नहीं, कॉमन एनवायरनमेंट में एक कम्युनिटी के लोग रहते हैं। और स्पीसीज से कम्युनिटी बनती है, कम्युनिटी से पॉपुलेशन बनता है। स्पीसीज से कम्युनिटी बनती है, कम्युनिटी से पॉपुलेशन बनता है। शैलेंद्र बायो जी कैसे हैं? अभिषेक गिरी जी, रेनिन रेनिन कीमोसिन स्टमक में एंजियोटेंसिनेज रेनिन जी। श्रीधर जी मारिए स्कोर। स्पेसीज को जॉन रे ने खोजा था, बहुत अच्छे जी, उम्मीद करते हैं। रेनिन वाला क्वेश्चन क्लियर करें सर। सैंडी जी, रेनिन एंजाइम भी होता है, रेनिन हार्मोन भी होता है। जो रेनिन हार्मोन होता है वो एंजियोटेंसिन में पार्टिसिपेट करता है। जो रेनिन एंजाइम होता है स्टमक में निकलता है, गैस्ट्रिक जूस में होता है, मिल्क का डाइजेशन करता है। बच्चों में ज्यादा पाया जाता है, जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है ये रेनिन का सिक्रीशन कम होने लगता है, रेनिन का सिक्रीशन कम होने लगता है। रेनिन मिल्क का डाइजेशन करता है, केसीन प्रोटीन को ब्रेकडाउन करता है। रेनिन एंजाइम भी होता है, रेनिन हार्मोन भी होता है। रेनिन हार्मोन किडनी से निकलता है और जबकि एंजाइम स्टमक से निकलता है। क्लियर जी? एक बार थंब अप करके इशारा करें, बताने की कोशिश करें। और जो लोग क्लास में लेट से जुड़े हैं, जो लोग क्लास से जी, जो लोग क्लास से देर से जुड़े हैं वो सभी लोग जो है लाइक की बटन को प्रेस करें और अपने लाइव और लाइक को इक्वल करें। आपको पता है कि आमिर सर जो है एक्सप्लेनेशन जब करते हैं तो कभी-कभी दो घंटे में चार ही क्वेश्चन हो पाते हैं, लेकिन आज की सिचुएशन एक्सप्लेनेशन की बिल्कुल नहीं है, केवल आंसर टिक करके आगे बढ़ना है। अदरवाइज तो आपको बताने की जरूरत नहीं है, ना तो हमें एक्सप्लेन करने की जरूरत है। You all know very well, आप सभी लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, किसी चीज को बताने की जरूरत नहीं है। और जो लोग लेजी हैं, स्लगिश हैं, लिथार्जिक हैं, इंडोलेंट हैं और आइडल हैं, क्लास में प्रेजेंट हैं, लाइक की बटन प्रेस नहीं किए हैं और न्यूटन्स का थर्ड लॉ फॉलो नहीं करते हैं और एक मतलब बायोलॉजी के स्टूडेंट की तरह, जी एक बायोलॉजी के स्टूडेंट्स की तरह अगर वो एटीपी का यूज नहीं जानते हैं कि प्रोटॉन के डाउन से एनर्जी का फॉर्मेशन होता है और आपका प्रोटॉन आपका कमेंट्स होता है और आपका प्रोटॉन आपका लाइक होता है, जो आप क्लास करने से पहले बिना सोचे बता सकते हैं। Who discovered the super bug? बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि सुपर बग को किसने डिस्कवर्ड किया था। टेल मी फास्ट, जी बताने की कोशिश करिएगा। सुपर बग, मंजू कुमारी जी, हाँ हाँ आज ऑफ है, क्योंकि अगर ऑफ ना करते तो थोड़ा सा मतलब जो है इसमें लेट हो रहा था ना, अभी 58 पहुंचे हैं, अभी फिर भी आधा घंटा लगेगा। आनंद मोहन चक्रवर्ती, याद रखिएगा, आनंद मोहन चक्रवर्ती ने सुपर बग को डिस्कवर किया था। Who discovered super bug? Super bug को डिस्कवर किया था आनंद मोहन चक्रवर्ती। जितने लोगों ने आंसर किया है सभी लोग बहुत अच्छे हैं और इस बार की स्कोरिंग मुझे समझ में आ रही है। Sea plants are example of, sea plants किसके एग्जाम्पल होते हैं? जीरोफाइट के, हाइड्रोफाइट के, मीजोफाइट्स के? नहीं, ये इनके एग्जाम्पल नहीं होते, ये सबमर्ज प्लांट के एग्जाम्पल होते हैं। ये किसके एग्जाम्पल होते हैं? तो आप सभी लोगों का आंसर आएगा, ये सबमर्ज्ड प्लांट के एग्जाम्पल होते हैं। Sea plants are an example of submerged plant. Aquatic plant में सबमर्ज्ड प्लांट आता है, उसी में सी प्लांट्स आते हैं क्योंकि पानी के अंदर रहते हैं। इन ऑटोजेनिक सक्सेशन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ऑटोजेनिक, जहां पर ऑटो शब्द आया करे ना, आप अपने आप को तुरंत ढूंढा करो कहां पर लिखा है सेल्फ। जिस ऑप्शन में सेल्फ लिखा रहे पकड़ लिया करो। अर्ली एंड कंटिन्यूड डोमिनेशन और रिप्लेसमेंट ऑफ एग्जिस्टिंग कम्युनिटीज, कहीं सेल्फ दिखा नहीं। Early dominance of heterotrophs takes place, दिखा सेल्फ नहीं। आगे बढ़िए, कम्युनिटी इटसेल्फ मॉडिफाइज, ये दिखा ना इटसेल्फ। अब आप आइए, ऑटोजेनिक क्या होता है? Community itself modifies its own environment, thus causing its own replacement by new communities. Answer will be 4. Answer will be 4. और उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा डी।
जी, उम्मीद करते हैं, उम्मीद करते हैं कि यहाँ तक की बातें आप सभी लोगों की क्लियर। 60 नंबर क्वेश्चन बताने की कोशिश करिएगा, स्कोरिंग कहाँ रही दोस्तों, स्कोरिंग कहाँ रही? 20 में कहाँ तक स्टैंड मारे इस बार? 20 में 20 या 20 में 19 या 20 में 18? फटाफट बताने की कोशिश करिएगा कहाँ पर स्कोरिंग रही आपकी, टेल मी फास्ट। सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा स्कोरिंग कहाँ तक पहुँची। 19, बहुत अच्छे। राम बाबू जी 20, 10, पूनम पांडे जी लेट आई हैं। सुमित्रा मुर्मू जी झारखंड में इस बार झंडा गाड़ना है। ब्रजेंद्र कुमार जी, सरिता जी, सोनम राजपूत जी, के के प्रजापति जी, बहुत अच्छे, वेरी गुड, एक्सीलेंट जी। उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक की बातें लगभग सभी लोगों की क्लियर। एक बार स्कोरिंग पर आइएगा, 60 भाई कहाँ का मामला चल रहा है, 60 में आप कहाँ तक पहुँच रहे हैं? उम्मीद करता हूँ कि 60 में कम से कम आपके कितने होंगे, कम से कम आपके 55 होंगे और ज्यादा से ज्यादा 59 होंगे। 60 में कम से कम 55 होंगे, ज्यादा से ज्यादा 59 होंगे। उम्मीद करता हूँ अगर 60 में आपके चल रहे होंगे 54 तब भी बुरा नहीं है, नो मैटर जी। देखिए आपकी स्कोरिंग कहाँ पहुँच रही है। एक अच्छा कंपटीटर वही होता है जो हर क्वेश्चन पर अपनी स्कोरिंग समझता रहता है। सर मैं तो लेट से आई, आरती राजपूत जी, फिर हम लोग क्या करें, पार्टी हो जाए, एक गलती से मिस्टेक। ओके 56, 55, 56, 57, बहुत अच्छे, डन जी। इस बार कुछ अच्छा होना है। आइए आगे का स्कोरिंग आपका चलेगा, देखते हैं। TGT, PGT, LT biology, GIC 2023 के लिए जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि कुछ लोग होते हैं वो डिटेल स्टडी में बिलोंग करते हैं और वो डिटेल स्टडी एक बार पढ़ना चाहते हैं और अपनी तैयारी कंप्लीट करने के बाद एग्जाम देना चाहते हैं। और जो लोग इस कैटेगरी में आते हैं जो अपनी तैयारी को पूरा करने के बाद एग्जाम देना चाहते हैं, उनके लिए एक बैच हमने लॉन्च किया है जिसे गोल्ड बैच के नाम से जानते हैं। और इस बैच के माध्यम से हमने 18 नवंबर से क्लासेस शुरू की है और इसमें दो क्लासेस डेली जा रही हैं। और आप में से जो लोग इंटरेस्टेड हों 8756703588 पर ज्वाइन TGT PGT biology लिखकर भेजें। और एक बात से पूरी तरीके से परिचित रहें कि एडमिशन की प्रक्रिया आप आज पूरा करेंगे फिर भी आपको 6018 रुपए पेमेंट करना है, कल एडमिशन लेंगे फिर भी 6018 पेमेंट करना है, एक महीने बाद लेंगे फिर भी आपको 6018 पूरा करना है, 6 महीने बाद लेंगे फिर भी आपको 6018 ही पेमेंट करना है। इसलिए आप सभी लोग जानते हैं कि जब पेमेंट इतना ही करना है तो लेट किस बात की। आज जितने लोगों ने एडमिशन की प्रक्रिया पूरी की है वो सभी लोग कल 10 बजे आपकी लोअर बॉटनी की क्लास होगी, तैयार रहिएगा। इवनिंग में शाम को 6 बजे लोग नॉन कॉर्डेट की क्लास होगी, आप सभी लोग तैयार रहिएगा। तो जो लोग आज एडमिशन की प्रक्रिया पूरी किए हैं अपने शेड्यूल को समझ लें। और आपके शेड्यूल में एक क्लास हमने पैलियंटोलॉजी की पढ़ाई है। पैलियंटोलॉजी की दो ही वीडियो हैं, आप सभी लोग चार कॉपियां बनाएंगे। जितने लोगों ने एडमिशन लिया है फोर कॉपीज आपके पास होनी चाहिए। घर में हो पापा तो उनसे मंगा लीजिएगा, शादी हुई होगी तो पति जी से मंगा लीजिएगा, अगर शादी नहीं हुई है तो भैया है तो भैया से मंगा लीजिएगा। चार कॉपी चाहिए, एक कॉपी लोअर बॉटनी की, दूसरी कॉपी नॉन कॉर्डेट की, तीसरी कॉपी की पॉइंट्स की, चौथी कॉपी आपके पिन पॉइंट्स की, चार कॉपी। <clears throat> और चौथी कॉपी आपकी ये पैलियंटोलॉजी की। ये आपकी चार कॉपी डेफिनेट होनी चाहिए। आप थोड़ा सा एनर्जेटिक हैं तो हमने पिन पॉइंट सीजन टू की क्लास पढ़ाई है, लगभग सौ हैं। आप उसके लिए एक अलग कॉपी, तीन कॉपी मंगाइएगा, क्योंकि सौ क्लास को कंप्लीट कर तीन कॉपी की आवश्यकता होगी। तो आप पांच कॉपी बोले तो आप फटाफट और दर्जन दर्जन पेन मंगाइएगा, बारह नीली, बारह काली, बारह हरी, बारह लाल और बारह ऑरेंज टाइप की आती है वो, मतलब साठ पेन होनी चाहिए और पूरा माहौल क्रिएट होना चाहिए आपके घर में कि आपकी पढ़ाई शुरू हो गई है। साठ पेन जिससे आप एक महीने तक कोई पेन ना मंगा सके जी, <clears throat> और शुरू हो जाएं बिना किसी प्रॉब्लम के, क्योंकि अगर सिलेक्शन लेने का सोचा है, अगर सोचा है सिलेक्शन लेने का तो बहुत ही जरूरी है। सिलेक्शन ना होने के कारण, सिलेक्शन ना होने का पहला कारण नींद बहुत आना। जिनको जिनको नींद बहुत आ रही है, नींद बहुत आना, जिनको जिनको बहुत नींद आ रही है, समझ जाओ कि ये पहली निशानी है सिलेक्शन ना लेने की। मतलब अलार्म हर रोज लगा के सोते हैं कि सुबह साढ़े छह बजे उठ जाएंगे और हर रोज उठते हैं साढ़े आठ बजे। ये जो दो घंटे की गैपिंग मार रहे हो ना, दो साल तक पढ़ना पड़ेगा, समझ जाओ, दो साल तक पढ़ना पड़ेगा। <clears throat> हमारी बात ना मानना, बात ना मानना। हमने आपसे कहा है कि आपको दस बजे रात में जूता मोजा पहन लेना है, दस बजे रात में जूता मोजा पहन लेना है और ये जूता मोजा एक ही बजे उतरेगा। और जो लोग मान रहे हैं वो तीन घंटे में दो दो टॉपिक रिवाइज कर रहे हैं, और जो लोग अपने से धुरंधर बन रहे हैं कि जूता मोजा पहनने से सिलेक्शन थोड़ी होता है, अरे दोस्त हम भी जानते हैं जूता मोजा पहनने से सिलेक्शन नहीं होता, लेकिन जूता मोजा पहन करके बाध्यता के साथ तीन घंटे रिवीजन करने का मन तो लगता है। पता आप जानो या ना जानो, आप में से कुछ लोग ऐसे हैं, पता है आपको, वो पिछले छह महीने से रात में किसी शादी को अटेंड नहीं किए हैं कि दस बजे हम जूता मोजा पहन लेंगे। छह महीने से नहीं गए हैं और आप अपने को समझाए हैं कि शादी में जाएंगे दो हज़ार तेईस के बाद सिलेक्शन हो जाएगा तब जाएंगे आप शादी में। आप ही के बीच से लोग हैं वो।
अब आप समझने की कोशिश करें कितने जज्बाती लोग हैं। और आप, आपको कोई कह दे आज बर्थडे पार्टी है तो नहीं जाते हैं तो मन लगा रहता है, चले गए होते, चले गए होते। मन छोड़ो, मन को तोड़ो, करो त्याग, लगाओ आग, खुलेगा भाग्य। रेडी हो जाओ, त्याग करो, आग लगाओ, भाग्य खुलेगा। चलिए प्रीति यादव जी, हम लोग जो है दिल से दुआ करेंगे कि जल्दी से जल्दी शादी हो जाए, ठीक जी। ओके ओके तिवारी जी, बहुत अच्छी बात है जी। उपासना जी गई शादी में ना, हाँ सही कह रहे हैं आप लोग। डन। आज से क्या होगा? अरे अभी जाग जाओ, आज से क्या होगा? आज से आपकी आप अपने जिस कमरे में आपको मिला है रहने के लिए, वहां पर एक स्लोगन लगा दीजिए, एक स्लोगन लगा दीजिए अपना नाम लिख करके, किरण करती है आज से त्याग, लगी है उसको आग, अब बदलेगी वो अपना भाग्य। और जो शादीशुदा होंगे, पति महोदय बहुत अच्छा उस पर कमेंट करेंगे जिस दिन आप नहीं पढ़ेंगे, और जिनकी पत्नियां होंगी वो भी कमेंट करेंगी जिस दिन आप नहीं पढ़ेंगे। और जो लोग शादीशुदा नहीं हैं, उनके पापा हैं, पापा तो छोड़िए मम्मी हैं, वो भी बेचारी कुछ नहीं बोलती, भैया हैं वो भी कुछ नहीं बोलते, लेकिन जो छुटकी बहना है वो कहेगी ओ my God, dialogue इतना बड़ा बड़ा और पढ़ाई नो। जी शिखा सारस्वत जी बहुत late, why are you late जी। अरे विशाल आरएम जी, हाँ ये भी आफत है, मतलब काका काका किरण बोलेंगे तो हो गया की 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 किरण, गड़बड़ हो जाएगा। क्लियर? उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें क्लियर और लगभग सभी लोगों की बातें यहां तक समझ में आई होगी जी। याद रखिएगा, बहुत ही बेहतर है, बदलिए भाग्य जी। आइए, और जो लोग अभी तक बैच से नहीं जुड़े हैं, जुड़ना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं, अपनी तैयारी को फुलफिल करना चाहते हैं, वो 8756 पर जुड़े। और जो लोग श्योर टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहते हैं, श्योर टेस्ट सीरीज में हमने 70 श्योर टेस्ट सीरीज करा दी है। कल से मॉडल पेपर शुरू हो रहा है और जो आज टेस्ट सीरीज की क्लास थी वो नहीं हुई है, और ये क्लास हम फ्राइडे को ले लेंगे जो आपका 65 क्वेश्चन बचा है। कल से आप मॉडल पेपर का बेहतरीन आंसर करिएगा और हम उम्मीद करते हैं कि उस मॉडल अभी क्वेश्चन जो हमारी श्योर टेस्ट सीरीज का क्वेश्चन था वो आपको मिल जाएगा, क्योंकि एनवीएस वालों का एग्जाम है तो वो क्वेश्चन में आंसर रहेगा, आप एक नजर देख लीजिएगा, लेकिन उसका एक्सप्लेनेशन हम फ्राइडे की क्लास में करेंगे, आप बिल्कुल घबराएंगे नहीं। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये जो टेस्ट सीरीज है, जो लोग अभी तक नहीं जुड़े हैं और वो चाहते हैं कि एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म में क्लासेस के माध्यम से हम लोग टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर लें, वो सभी लोग उससे जुड़ने के लिए उसी नंबर पर कांटेक्ट करें। Nomenclature given by Linnaeus, Linnaeus ने कौन सा नॉमेनक्लेचर दिया था? Tell me fast. Nomenclature given by, जी बताने की कोशिश करिएगा जी। उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का आंसर करेक्ट आएगा और सभी लोग जानते हैं सर बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर। कौन सा नॉमेनक्लेचर? बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर दिया था। किसने दिया था? तो आप बताएंगे लीनियस ने दिया था। One by one. Which of the following gene cluster in bacteria is responsible for nitrogen fixation? इसमें से कौन सा gene cluster bacteria nitrogen fixation के लिए जाना जाता है? तो आप बताएंगे नोडुलेशन के लिए, नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए निफ जीन जाना जाता है, नोडुलेशन के लिए, नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए, ये सभी के लिए जाना जाता है। Answer will be A. Answer कौन सा हो जाएगा? सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा A is the right answer. मतलब आपका मामला टू बाई टू चलने लगा। हम उम्मीद करते हैं कि आपका मामला टू बाई टू चलने लगा है। The number of essential nutrients needed in plant, कह रहे हैं कि इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स कितने नीडेड हैं प्लांट में, इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स कितने हैं, चाहे वो माइक्रो न्यूट्रिएंट हो चाहे मैक्रो न्यूट्रिएंट हो, वो कितने हैं? तो आप बताएंगे सर लगभग सत्रह। कितने हैं? लगभग सत्रह। The number of essential nutrients needed in plant is लगभग सत्रह। लगभग कितने हैं? लगभग सत्रह हैं। और उम्मीद करते हैं सभी लोगों का आंसर करेक्ट आ रहा होगा। थ्री बाई थ्री का मामला आप सभी लोगों का चल रहा होगा। Sixty four number, for nitrogen fixation useful pigment is. Nitrogen fixation के लिए यूजफुल पिगमेंट क्या है? नाइट्रोजिनेस तो एंजाइम है, हीमोग्लोबिन तो ब्लड में पाया जाता है, मायोग्लोबिन तो मसल्स में पाया जाता है, लेग हीमोग्लोबिन ये पिगमेंट होता है, लेग हीमोग्लोबिन ये पिगमेंट होता है जो नाइट्रोजन फिक्सेशन में पाया जाता है। लेड हीमोग्लोबिन एक पिगमेंट होता है जो नाइट्रोजन फिक्सेशन में पाया जाता है। और उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। Leg haemoglobin is the right answer. 65, the internal structure of plant stem is observed. There is a discontinuous ring of angular collenchyma below the epidermis. The type of vascular bundle are the same type as the stem of Solanaceae plants. Sieve tube elements possess simple sieve plates. Identify the plant. उस प्लांट को आइडेंटिफाई करें। Internal structure of plant stem is observed. एक इंटरनल स्ट्रक्चर को देखा गया। There is a discontinuous ring of angular collenchyma. उसमें डिसकंटिन्यूअस रिंग में कोलेनकाइमा प्रेजेंट था एपिडर्मिस के नीचे।
Type of cooker, type of vascular bundle are of the same type as in stem of Solanaceae. तो आप सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा कि इसका सही आंसर क्या होगा। लगभग सभी लोग आंसर दे रहे होंगे दिस इज कुकरबिटेसी। ये कुकरबिटा का प्लांट है जिसमें एंगुलर कोलेनकाइमा देखने को मिलता है। थोड़ा सा टफ प्रश्न था, आपको परेशान किया होगा, लेकिन साहिस्ता ने इसका करेक्ट आंसर दिया, प्रतीक्षा ने आंसर दिया, आरती ने आंसर दिया, लगभग सभी लोगों ने। ये प्लांट कौन सा है? कुकुरबिटा है। अरे अगर हाइड्रिला होता दोस्तों तो इसमें एरेनकाइमा पाया जाता ना, आप कहाँ हैं? इसमें एरेनकाइमा पाया जाता ना। और जिया मेज होता तो इसमें कोलेनकाइमा डेवलप होता ना, हेलियंथस होता तो इसमें डेवलप होता ना। Sieve tube element possess simple sieve plates, तो इसका आंसर हो जाएगा Cucurbita is the right answer. In barley stem vascular bundle is, अगर हम बात करें बाजरा में तो वैस्कुलर बंडल कैसा होता है? Open and scattered, closed and scattered, open and in ring. तो लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा कि क्लोज्ड एंड स्कैटर्ड। बार्ले में वैस्कुलर बंडल कैसा होगा? क्लोज्ड एंड स्कैटर्ड। इसका सही आंसर हो जाएगा closed and scattered is the right answer. Closed and scattered is the right answer. ये क्वेश्चन खतरनाक है, थोड़ा सा याद करने की जरूरत है, समझने की जरूरत है। Male gamete of Cycas is, Cycas का मेल गैमीट कैसे होता है? बच्चा बच्चा जानता है, साइकस का मेल गैमीट लार्ज होता है, मल्टीफ्लैजिलेटेड होता है, स्मॉल होता है, महागलत। स्मॉल होता है, महागलत। वेरी लार्ज लिखा है, वेरी लार्ज और मल्टीफ्लैजिलेटेड नहीं दोस्तों, लार्ज होता है और बाईफ्लैजिलेटेड होता है। साइकस का मेल गैमीट लार्ज होता है और बाईफ्लैजिलेटेड होता है। और उम्मीद करता हूं कि आप में से लगभग लोगों का आंसर करेक्ट है, large and biflagellated. Helical contractile sheath occurs in, helical contractile sheath किसमें पाई जाती है? रेट्रोवायरस में, फंजाई में, बैक्टीरियोफेज में, बैक्टीरिया में। हेलिकल कंट्रैक्टाइल वैक्यूल किसमें पाई जाती हैं? सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा बैक्टीरियोफेज में पाई जाती है। बैक्टीरियोफेज में हेलिकल कॉन्ट्रैक्टाइल शीथ पाई जाती है। हेलिकल कॉन्ट्रैक्टाइल शीथ किसमें पाई जाती है? बैक्टीरियोफेज में पाई जाती है। और उम्मीद करता हूं लगभग आप सभी लोगों में से करेक्ट आंसर आ रहा होगा किसका, तो आप बताएँगे बैक्टीरियोफेज का। 69, which statement is correct for bacterial transduction? Bacterial transduction का कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? पहला option, transfer of some genes from one bacteria to another bacteria through virus, transfer of gene from one bacteria to another bacteria by conjugation, bacteria obtain DNA directly, bacteria obtain DNA from other external source. उम्मीद करता हूं सभी लोगों ने आंसर पकड़ लिया होगा और सभी लोग आंसर कर रहे होंगे। Transduction correct for bacterial transduction. Bacteria में ट्रांसडक्शन किसके द्वारा होता है? जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है वो कॉन्जुगेशन ट्यूब के द्वारा होता है, जबकि जो ट्रांसडक्शन होता है उसमें हम लोग वायरस को यूज करते हैं। और इसका सही आंसर होगा ए।
सौरभ मौर्य जी, जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है उसमें कॉन्जुगेशन ट्यूब का फॉर्मेशन होता है, और जो ट्रांसडक्शन होता है उसमें वायरस को यूज करते हैं, इसीलिए तो क्वेश्चन पूछा गया है जी। ट्रांसडक्शन, अरे इसी में तो आप लोग पढ़ते हैं ना, लाइसोजेनिक क्या होता है, लाइसिस क्या होता है, वायरस वाला डायग्राम देखने को मिलता है। Find out the correct statement. पता है आपको एक एक क्वेश्चन पर, जैसे आपने सब कुछ पढ़ लिया है, आपको एक एक क्वेश्चन पर अपनी मेमोरी डेवलप करनी है, और लगभग आपके पास पंद्रह हजार क्वेश्चन पहुँच चुके हैं, संभालिएगा। Find out the correct statement, इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। In lichen the algal component is called phycobiont, the fungal component is known as mycobiont, which are heterotrophic and autotrophic respectively. अब आप कहेंगे सर यहीं पर गलत हो गया, कि क्या गलत हो गया कि जो ये लाइकेन है, लाइकेन ये एल्गल कंपोनेंट से मिलकर बना होता है, जो कि हेट्रोट्रॉफिक नहीं होता, जो कि ऑटोट्रॉफिक होता है, यहां उल्टा गया है। दूसरा कह रहे हैं viroid contains RNA of low molecule weight and protein coat. आप कहेंगे ये भी गलत हो गया। Virus contains both RNA and DNA, ये भी गलत हो गया। वायरसेस आर ऑब्लिगेटरी पैरासाइट, यही सही है। वायरसेस क्या होते हैं? ऑब्लिगेटरी पैरासाइट होते हैं। और लगभग सभी लोगों का फोर आंसर आ रहा होगा। एक चीज आपने इतने प्रैक्टिस सेशन में सीखा है, चारों ऑप्शन बहुत मन से पढ़ना है। रैफाइड्स आर क्रिस्टल ऑफ, रैफाइड किसके क्रिस्टल होते हैं? कैल्शियम कार्बोनेट के, कैल्शियम ऑक्सलेट के, बस यहीं से आंसर मिल गया होगा। रैफाइड किसके कंपोनेंट होते हैं? मुझे पता है आप सभी का आंसर आ रहा होगा कैल्शियम ऑक्सलेट। रैफाइड किसके कंपोनेंट होते हैं? तो आप सभी लोग जानते हैं रैफाइड किसके कंपोनेंट होते हैं, ये कैल्शियम ऑक्सलेट के कॉन्सेप्ट होते, कंपोनेंट होते हैं। कुछ लोगों का कैल्शियम कार्बोनेट आ रहा है, पीटे जाएँगे। Which of the following is maximum in chloroplast? Chloroplast में मैक्सिमम क्या होता है? आरयूबीपी कार्बोक्सिलेज, हेक्सोकाइनेज, फास्फेटेज, न्यूक्लिएज। बच्चा बच्चा जानता है कि सबसे ज्यादा क्या होता है? सबसे ज्यादा रुबिस्को होता है, आरयूबीपी कार्बोक्सिलेज एंजाइम होता है। सबसे ज्यादा क्या होता है? आरयूबीपी कार्बोक्सिलेज एंजाइम होता है। और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग इस तथ्य से बेहतरीन तरीके से परिचित हैं। The flower of oxalis open during the day and close at night, such type of movement is called. कह रहे हैं कि the flower of oxalis open during day, दिन के समय ओपन होता है, एंड क्लोज एट नाइट, और रात के समय क्लोज हो जाता है। Such type of movement is called, जो दिन में खुलता है रात में बंद हो जाता है तो इसे बोलते हैं फोटोनेस्टी। जो रात में खुलता है दिन में बंद हो जाता है उसे बोलते हैं निक्टोनेस्टी।
जो लाइट देखने पर क्या होता है, लाइट देखने पर मुरझा जाता है उसे बोलते हैं फोटोटैक्टिक, और जो छूने पर मुरझा जाता है उसे बोलते हैं सिस्मोनेस्टिक। उम्मीद करता हूं सभी लोगों का क्लियर जी। Next, the deficiency of vitamin is known as, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आंसर थोड़ा दिमाग लगा के दीजिएगा। The deficiency of this vitamin is known to cause abortion in early pregnancy of rat. Rat में अर्ली प्रेगनेंसी के लिए कौन सा विटामिन है जिसकी कमी से ऐसा होता है? रेटिनॉल बोले तो ए, कैल्सीफेरॉल बोले तो डी, टोकोफेरॉल बोले तो ई, नेप्थोक्यूनोन बोले तो vitamin B D G, vitamin B twelve, phytoquinone या नेप्थोक्यूनोन। और फर्टिलिटी के लिए कौन सा विटामिन जाना जाता है? टोकोफेरॉल। जब शादी के बाद लड़के बच्चे नहीं होते तो अगल बगल वाले लोग टोकने लगते हैं, टोकोफेरॉल। और ये टोकोफेरॉल विटामिन ई को कहा जाता है। फिर चाहे जितनी सुंदर महिला हो, चाहे जितने सुंदर पुरुष हो, चार लोग अगर कह देते हैं अरे अभी तक बच्चा नहीं हुआ, कुछ गड़बड़ है क्या, तो सारी सुंदरता गड़बड़ होने लगती है। इसीलिए इसे ब्यूटी विटामिन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ब्यूटी विटामिन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ब्यूटी विटामिन भी कहा जाता है। ये टोकोफेरॉल है। Steroid hormones are produced from, steroid hormone कहां से प्रोड्यूस होते हैं? ओवरीज से दौड़ेगा, एड्रिनल से दौड़ेगा, टेस्टिस से दौड़ेगा। इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? इसका सही आंसर आ जाएगा तीनों से प्रोड्यूस होते हैं। स्टीरॉयड हार्मोन कहां से प्रोड्यूस होते हैं? इन तीनों से प्रोड्यूस होते हैं जी। डन। उम्मीद करता हूं यहां तक का मामला आप सभी लोगों का clear. 76, an acromion process, acromion process कहां देखने को मिलती है? एकदम याद किए रहा करिए। एक्रोमियन प्रोसेस कभी कंफ्यूजन ही ना होने दीजिए। एक्रोमियन प्रोसेस कहां देखने को मिलती है? एक्रोमियन प्रोसेस नाम आया तो याद आना चाहिए सर, ये पेक्टोरल गर्डिल में देखने को मिलती है। एक्रोमियन प्रोसेस याद रखा करिए कि एक्रोमियन प्रोसेस कहां देखने को मिलती है? पेक्टोरल गर्डिल में देखने को मिलती है। Very very easy, pectoral girdle में देखने को मिलती है। Which one of the following pairs is correctly matched? इसमें से कौन सा पेयर करेक्टली मैच्ड है? कार्टिलेजिनस ज्वाइंट स्कल बोन में पाए जाते हैं, हिंज ज्वाइंट वर्टिब्री में पाए जाते हैं, फाइब्रस ज्वाइंट फैलेंजेस में पाए जाते हैं, gliding joints zygapophysis of the successive vertebra में पाए जाते हैं। इसमें से कौन सा पेयर करेक्ट है? और उम्मीद करता हूं आप में से सभी लोगों का आंसर आएगा सही। कार्टिलेज ज्वाइंट्स आप कहेंगे स्कल बोन में नहीं सर, हिंज ज्वाइंट्स नहीं सर, फाइब्रस ज्वाइंट्स नहीं सर। इसका सही आंसर है ग्लाइडिंग ज्वाइंट्स, सक्सेसिव वर्टिब्रा में पाए जाते हैं। इसका डी आंसर करेक्ट। कौन सा आंसर करेक्ट है? D is the right answer. और लगभग सभी का डी आ रहा है जी। अच्छी स्कोरिंग चल रही होगी। तीन क्वेश्चन और बचे हैं, संभालिएगा। आरक्यू वैल्यू ऑफ फोर में भी किसकी आरक्यू वैल्यू चार होती है? Expected for the complete oxidation of which one of the following. इसमें से कंप्लीट ऑक्सीडेशन किसका होता है जिससे इतनी ज्यादा क्या मिलती है, इतनी ज्यादा आपको मिलती है आरक्यू वैल्यू। ग्लूकोज ब्रेकडाउन होता है तो इसकी आरक्यू वैल्यू होती है वन, मैलिक एसिड ब्रेकडाउन होता है तो इसकी आरक्यू वैल्यू होती है one point three, tartaric acid breakdown होता है तो इसकी आरक्यू वैल्यू होती है one point six, oxalic acid breakdown होता है तो इसकी आरक्यू वैल्यू होती है फोर। जब याद रहेगा तो उड़ा देंगे, नहीं याद रहेगा तो भुला देंगे, और जब भुला देंगे तो गड़बड़ हो जाएगा। एक एक क्वेश्चन मैटर ए लॉट, एक एक क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, नेवर बी फॉरगेटेड। ये तो सबका सही होगा। दो NADH produce during anaerobic glycolysis yield, दो एनएडीएच से कितनी एनर्जी मिलती है? दो एनएडीएच से कितनी एनर्जी मिलती है? एक एनएडीएच से तीन मिलती है, तो दो एनएडीएच से कितनी मिलती है? तो आप सभी का आंसर आ रहा होगा सर दो एनएडीएच से मिलती है, आपका आंसर है सिक्स एटीपी। ये तो सबका सही होगा। और जो लोग देर से क्लास में जुड़े हैं और न्यूटन्स का लॉ नहीं जानते हैं वो सभी लोग न्यूटन्स का लॉ फॉलो करें और अपनी लाइक की बटन को प्रेस करें और इसी के साथ अंत वाले प्रश्न पर पहुंचे और इसका सही आंसर बताएं। इसका सही आंसर बताएं, सोलराइजेशन क्या होता है? और सभी लोग जो लोग देर से क्लास में जुड़े हैं और जो है अपने कर्तव्य का पालन नहीं कर रहे हैं, वो सभी लोग कर्तव्य का पालन करते हुए लाइक की बटन को प्रेस करें और अपने लाइक को 200 के पार करें फास्ट। जी उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा। सोलराइजेशन क्या होता है तो आप बताएंगे सोलराइजेशन का मतलब होता है utilization of sunlight. Utilization of sunlight को सोलराइजेशन कहते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा सी। इस तरह से 80 क्वेश्चन में आपकी स्कोरिंग कहां रही बताने की कोशिश करिएगा। 76, 74, 73, 72, आपकी स्कोरिंग कहां रही? टेल मी फास्ट, बताने की कोशिश करिएगा जी। 80 का सी, सोलराइजेशन मतलब होता है यूटिलाइजेशन ऑफ सनलाइट, बताने की कोशिश करिएगा। 70 बाई 80 रही सर, 74 बाई 80 रही सर, 73 बाई 80 रही सर, 70 रही सर, बहुत अच्छे।
75 रही सर, 71 रही सर, 73 रही सर, बहुत अच्छे, गुड, एक्सीलेंट, इतना बेस्ट है, चलेगा, दौड़ेगा जी। और इसी के साथ ये क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। और आपके जानने वाले लोग, आपके पहचानने वाले लोग, जो लोग भी अभी तक नेक्स्ट टाइम 2023 में एग्जाम देने का के मूड में हैं, आप सभी उन लोगों को ये इंफॉर्मेशन पहुंचा सकते हैं। ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, खास करके हाउस वाइफ के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और जो लोग पुरुष वर्ग के लोग हैं, जो कहीं टीचिंग करते हैं, ऑनलाइन के माध्यम से अपनी प्रिपरेशन को बेहतर मोड पर पहुंचा सकते हैं। श्योर टेस्ट सीरीज का पहला मॉडल पेपर कल आपको पीडीएफ के फॉर्म में 10 बजे मिलेगा। 11:30 बजे हम आपका दूसरा मॉडल पेपर लेकर आएंगे। इस तरीके से 72वीं टेस्ट सीरीज कल आप तक पहुंचेगी। आप सभी लोग उसके लिए तैयार रहिएगा। जो नए बच्चे जुड़े हैं, सुबह 10 बजे आपकी लोअर बॉटनी की क्लास है और उस क्लास में मिलते हैं। और आज का समय जितना बच रहा है, आप एक दो वीडियो को कंप्लीट करने में पूरा करें। आज के लिए इतना, मिलते हैं सुबह। Thank you to all of you, good night, शुभ रात्रि, जय हिंद।